Hello everyone, welcome to Apni Kaksha. मैं हूं आपका युवराज भैया और आज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के एक नए लेवल पे जाने वाले हैं। नए लेवल पे जाने के पहले आइए देखते हैं कि हमने लास्ट सेशन में क्या देखा और उसके बाद हम बढ़ेंगे आगे इस पर्टिकुलर सेशन के साथ। चलिए शुरू करते हैं। तो अब नेक्स्ट चीज जो हमें पढ़नी है वो कंफर्मेशन ऑफ ब्यूटेन। कंफर्मेशंस पढ़ने हैं हमें ब्यूटेन के। अब ब्यूटेन मतलब क्या होता है? चार कार्बन कंटेनिंग होता है भाई, बोलो पता है कि नहीं पता है? C H three, C H two, C H two and C H three, ठीक है, वन टू थ्री फोर, चार कार्बन कंटेनिंग यहां पर हमारे पास में एक अल्केन है। और ये अगर सॉहर्स प्रोजेक्शन में बनाना चाहूं तो किस तरीके से बना सकता हूं? देखिए, कुछ घोड़े जैसा स्ट्रक्चर बनाना है पहले तो, ठीक है। अब ये कार्बन कौन सा है? ये वाला मैं आपको डिपिक्ट करके बता देता हूं भाई, ये देखो ध्यान से देखना है। ये कार्बन जो है ये ये वाला कार्बन है, ठीक है। ये वाला जो कार्बन है वो ये वाला कार्बन है। तो अब भैया ये और ये कार्बन की कहानी कहां है? ये और दोनों कार्बन की कहानी कहां पे है? ये देखो भाई, एक सी एच थ्री ये रहा और एक सी एच थ्री ये रहा। बाकी इस पर्टिकुलर कार्बन को जो दो हाइड्रोजन है वो है, और दूसरे यहां पर जो दो है ये वाले जो हाइड्रोजन है दो, ठीक है, ये इस तरीके से अटैच्ड है। क्लियर बात है। अब इसे यदि हमें न्यूमन प्रोजेक्शन में देखना है, न्यूमन प्रोजेक्शन में यदि देखना है तो किस तरीके से दिखेगा? तो यहां पे अलग-अलग स्ट्रक्चर्स आ जाते हैं जब हम उसे 60 डिग्री से रोटेट करने लगते हैं तब कौन से वो स्ट्रक्चर्स हैं, क्या उनकी स्टेबिलिटी है, सब कुछ हम लोग देखेंगे, एकदम ध्यान से यहां पर देखना है। तो सबसे पहले हमें देखना है कि यहां पर जो हमें सामने, अच्छा आंखें हमारी कहां है? यहां पर है भाई, इधर से हम लोग देख रहे हैं। अच्छा, जैसे ही हमने देखा तो हमें यहां पर एक डॉट के फॉर्म में ये वाला कार्बन नजर आया, ये रहा वो कार्बन, ठीक है। अब इस कार्बन पे ऊपर की तरफ सी एच थ्री मौजूद है, तो बना दीजिए सी एच थ्री भाई, ये देखो ऊपर के तरफ सी एच थ्री है, ये बना दिया सी एच थ्री। इस नीचे साइड दोनों हाइड्रोजन नजर आ रहे हैं, तो क्या हम हाइड्रोजन बना दें? जी हां, वेरी नाइस। अब क्योंकि हम यहां से देख रहे हैं तो हमें पीछे वाला कार्बन नजर नहीं आ रहा है, तो हमने पीछे वाले कार्बन को ऐसे बड़े सर्कल से रिप्रेजेंट किया हुआ है। अब इस पीछे वाले कार्बन पे ऊपर की तरफ सी एच थ्री मौजूद है, तो उसे भी बना देते हैं। ये देखिए, ये रहा ऊपर की तरफ वाला CH3, ठीक है। अब नीचे की तरफ दोनों हाइड्रोजन्स मौजूद है, तो हम ये हाइड्रोजन और इधर की तरफ ये रहा हाइड्रोजन, दोनों हाइड्रोजन्स को बना दिया। अब आप देख सकते हैं थोड़ी देर पहले हमने ये पढ़ा था कि इस फॉर्म को हम क्या कहते हैं, इक्लिप्स्ड फॉर्म कहते हैं। जब एक हाइड्रोजन दूसरे हाइड्रोजन के एकदम पीछे आ जाता है, जैसे कि चांद और है ना सन, चांद और अर्थ, इनका जब मामला होता है इक्लिप्स होता है, पता है कि नहीं पता है? हाँ, तो वैसा ही कुछ यहां पर होता है, ठीक है। तो अब देखिए ध्यान से, ये वाला CH3 और ये वाला CH3 आपस में एक दूसरे को इक्लिप्स बना रहे हैं, ठीक है, इक्लिप्स शो कर रहे हैं। तो इस फॉर्म को हम लोग क्या कहते हैं, इस फॉर्म को हम लोग इक्लिप्स्ड फॉर्म कहते हैं, इक्लिप्स्ड कहते हैं, ठीक है। अब मैंने आपको कहा कि एक एक करके हम लोग जो पीछे वाला कार्बन है, मतलब ये जो सर्कल है, ये वाला कार्बन है, उसे हम लोग 60 डिग्री से रोटेट करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने इसे 60 डिग्री से रोटेट किया, तो जैसे ही मैंने इसे 60 डिग्री से रोटेट किया तो ये कार्बन 60 डिग्री से रोटेट होने के बाद यहां आ जाएगा, तो यहां बनाते हैं CH3, okay. अब क्योंकि ये 60 डिग्री से रोटेट होकर यहां आ गया तो ये हाइड्रोजन भी यहां आ जाएगा इस तरीके से, और ये वाला हाइड्रोजन रोटेट होकर यहां पर आ जाएगा कुछ इस तरीके से। तो ये बना दिए हमने हमारे पीछे वाले कार्बन के सारे कंफर्मेशंस, हाइड्रोजन हाइड्रोजन। अच्छा, ये चीज जो सामने है वो सेम रहेगी, तो हम लोग लिख देते हैं भाई पहले CH3, यहां हाइड्रोजन और यहां हाइड्रोजन। अब ये जो फॉर्म बना है इसे हम क्या कहते हैं, ये जो फॉर्म बना है इसे हम कहते हैं गॉच कंफर्मेशन कहते हैं। तो क्या लिखेंगे हम इसे, देखो भाई, गॉच कंफर्मेशन हम लोग इसे कहते हैं। और अब यहां पर 60 डिग्री से ये रोटेट हो चुका है और इसी कारण हम इसे क्या कहेंगे, गॉच कंफर्मेशन। यहां पे हम इसे नाम भी देंगे भाई, हम इसे कहेंगे यह है हमारा बी और यह है हमारा ए, ठीक है। अब ए बी, अब आएगा सी। अब सी कब आएगा, जब हम इसे और 60 डिग्री से रोटेट करेंगे। देखिए 60 डिग्री से रोटेट करके, अब जैसे ही मैंने 60 डिग्री से यहां पर रोटेट किया था तो इधर आ गया था। अब इसे मैं और करूंगा तो वो इस हाइड्रोजन के पीछे चला जाएगा, बोलो छुपके से, देखो क्या होगा, यहां पर ये आ गया हमारा CH3। अब ये जो हाइड्रोजन था ये रोटेट होकर इसके पीछे आ गया, ये लीजिए आ गया। अच्छा ज्यादा हो गया ये तो, इस तरीके से कर देते हैं, ये रहा हाइड्रोजन और यहां पर एक हाइड्रोजन, ठीक है। अभी ये चीज भी हमें इक्लिप्स की तरह नजर आ रही है, तो क्या ये भी इक्लिप्स है? जी हां, ये भी इक्लिप्स है, लेकिन फर्क बस इतना है कि क्योंकि इसके पीछे कार्बन मौजूद नहीं है तो हम इसे कहेंगे पार्शियली इक्लिप्स्ड, ठीक है। तो हम इसे क्या कहते हैं, पार्शियली इक्लिप्स्ड।
यहां पे पार्शियली के लिए पी लिख रहा हूं और यहां पे इक्लिप्स्ड पूरा लिख रहा हूं। ये हमारा पार्शियली इक्लिप्स्ड, ठीक है। अच्छा, तो क्या हम और इसे रोटेट कर सकते हैं? जी हां, बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे ही हम इसे और 60 डिग्री से रोटेट करेंगे यहां नीचे आ जाएगा। नीचे जब ये आ जाता है, अब हमारे पास एक नया कन्फर्मर बन जाता है, उसे हम कहते हैं एंटी। क्या कहते हैं? एंटी नहीं, एंटी कहते हैं। ये रहा सी एच थ्री, ये रहा हाइड्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन, और इसे हम कहते हैं एंटी कंफर्मेशन। एंटी कंफर्मेशन क्यों कहते हैं? क्योंकि एक सी एच थ्री जो ऊपर सीना तान के खड़ा हुआ है, उसके एकदम विपरीत नीचे सी एच थ्री दिख रहा है, तो एंटी है ये, ठीक है। एंटी कंफर्मेशन है, एक सी एच थ्री ऊपर, एक सी एच थ्री नीचे, बात खत्म। क्या बात समझ में आ रही है? तो इसे हमने नाम दिया था ए, इसे हमने दिया बी, इसे हम देंगे सी और इसे हम देंगे डी। क्लियर बात है? नाम क्यों मैं दे रहा हूं मैं आपको थोड़ी देर में सब बताऊंगा। क्या हम इसे और रोटेट कर सकते हैं? जी हां, एक और बार यदि आप रोटेट करेंगे तो ये सी एच थ्री अब इस हाइड्रोजन के पीछे आ जाएगा, छुप जाएगा। बोलो आएगा कि नहीं आएगा? जी हां, बिल्कुल आएगा। तो अब कैसा स्ट्रक्चर दिखता है? अच्छा, यहां पर सब जगह हमने इसे 60 डिग्री से रोटेट किया है, तो कैसे हम लोग स्पेसिफाई करेंगे? यहां लिख देते हैं 60 डिग्रीज, यहां लिख देते हैं 60 डिग्रीज, यहां भी लिख देते हैं 60 डिग्रीज, और यहां से फिर से रोटेट करेंगे 60 डिग्रीज। तो अब मैं चला जाता हूं लिखने को वहां, नहीं मजाक कर रहा हूं, हम लिखेंगे अब इसे नेक्स्ट स्लाइड पे। तो अब 60 डिग्री से रोटेट करने के बाद अब हमें यहां पर स्ट्रक्चर किस तरीके से नजर आएगा, पहले देखिए भाई कैसा था, ठीक है, सी एच थ्री उधर, एक सी एच थ्री इधर, दोनों एकदम एंटी थे। अब देखिए, अब रोटेट होने के बाद ये कैसा दिखेगा, देखिए सामने वाले जो हमारे कार्बन थे उनकी कहानी तो वैसी की वैसी ही रहेगी, सी एच थ्री यहां, हाइड्रोजन यहां और एक हाइड्रोजन यहां। लेकिन जो पीछे के कार्बन है वो लगातार रोटेट होते जा रहे हैं। जो पहले यहां था अब वो कार्बन यानी कि सी एच थ्री यहां पर आ चुका है, और जो इधर था मतलब यहां पर बीच में, ये रोटेट होकर यहां पर कहां चला गया, इधर इधर हाइड्रोजन चला गया, ठीक है, और इस तरफ हाइड्रोजन। क्या ये इक्लिप्स की तरह नजर आ रहा है? जी हां। तो इसे हम क्या इक्लिप्स कहेंगे? नहीं, कार्बन के पीछे कार्बन नहीं है, एकदम बढ़िया इक्लिप्स नहीं है, ये पार्शियल इक्लिप्स है। तो हम लोग फिर से इसे क्या कहेंगे? हम लोग इसे कहेंगे पार्शियली इक्लिप्स्ड। क्या कहेंगे? पार्शियली इक्लिप्स्ड कहेंगे। और नंबर हमने लास्ट क्या दिया था? हमने डी दिया था, तो हम इसे ई देंगे, ठीक है, ये है ई। नेक्स्ट, क्या और रोटेट हो सकता है? जी हां, बिल्कुल रोटेट हो सकता है। रोटेट करिए इसे 60 डिग्री से आप जब रोटेट करेंगे फर्दर, तो आपको अब किस तरीके से ये नजर आएगा, देखिए सामने वाले कार्बन की कहानी वैसी की वैसी, सी एच थ्री, यहां पे हाइड्रोजन और यहां पे हाइड्रोजन, लेकिन जो पीछे वाला कार्बन है इसकी कहानी अब चेंज हो गई फिर से। देखो ये सी एच थ्री अब 60 डिग्री से रोटेट होने के बाद यहां पे आ जाएगा, यस और नो?
बिल्कुल आ जाएगा। तो यहां पर बना दीजिए सी एच थ्री, यहां पे बना दीजिए हाइड्रोजन और यहां पे हाइड्रोजन। ये स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिए, ये सी एच थ्री और ये सी एच थ्री के बीच में एक सर्टेन एंगल यहां पे आपको नजर आ रहा होगा। ये जो एंगल है कुछ इस तरीके से ये आपको नजर आ रहा होगा। ये इस तरीके से जब जब आपको दिखे, जहां भी दिखे सी एच थ्री आपस में इस तरीके से एंगल बना रहे हैं, तो वो है गॉच कंफर्मेशन, ठीक है, जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले बताया था, ये रहा। अब इसे आप अलग-अलग तरीके से कह सकते हैं, कोई गॉचे कहता है, कोई गॉच कहता है, अलग-अलग इसके pronunciation. English is a funny language. अच्छा, बोल रहा था तो मुझे ध्यान आया कि यहां पर जो गॉच की स्पेलिंग है ये आप सही कर लीजिए। इसकी स्पेलिंग है G A U C H E, Gauche या फिर गॉच, कुछ भी कह लो। तो क्या यहां पर जो स्ट्रक्चर बना है ये भी वही है? जी हां, ये भी वही है, गॉचे कहते हैं हम इसे या फिर गॉच कह लो। तो ये ई था तो अब इसे नाम देंगे डी, ठीक है, डी दे दिया। अब क्या ये और रोटेट हो सकता है? तो जी हां हो सकता है। तो 60 डिग्री से रोटेट करेंगे, वो वापस अपनी पोजीशन पे आएगा। तो क्या तरीका है यहां पर, किस तरीके से ये दिखेगा? तो ऊपर वाले यानी कि सामने वाले जो कार्बन है उसकी कहानी फिर से वैसी की वैसी, जो पीछे वाला कार्बन है अब वो वापस आ चुका है अपने कार्बन के पीछे, सी एच थ्री, यहां पे हाइड्रोजन और यहां पे हाइड्रोजन। तो इसे हम फिर से अब क्या कह सकते हैं, इक्लिप्स्ड कह सकते हैं। पार्शियली नहीं, फुल्ली इक्लिप्स्ड कहेंगे, क्योंकि अब कार्बन के पीछे कार्बन है। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो हमने देखा ये था डी, एक second, A B C D E F, ये एफ आएगा, ये एफ आ जाएगा और ये आएगा जी। ठीक है, तो हमने सबको यहां पर नंबरिंग दे दी है, सबको नाम दे दिया है A B C D E F G. क्यों दिया है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले एक बार फटाफट इसे नोट कर लो, उसके बाद पढ़ते हैं आगे। अच्छा, यहां पे एक और चीज लिख लेना भाई, एंगल्स, क्या क्या एंगल्स है। तो ये वाला क्या था, जीरो, ये वाला क्या था, 60 डिग्री, फिर 60 डिग्री से रोटेट किया, ये वाला क्या बन गया, 120, फिर 60 डिग्री, ये क्या बन गया, 180। इसके बाद यहां पर फिर 60 डिग्री से रोटेट किया तो ये हो गया 240, ओके। उसके बाद और 60 से किया तो 300, और और 60 से किया तो 360, मतलब एक टोटल 360 डिग्री का यहां पर इसने चक्कर लगा दिया है। ठीक है, तो ये 300 डिग्री, ये 240 डिग्री ऐसा है। अब ये जो A B C D E F G, भैया ये आप क्या कर रहे थे? तो आइए देखिए, इनका एक ग्राफ बनता है, वो ग्राफ पहले आपको बता दूं। अच्छा चलो ग्राफ बाद में बताता हूं मैं आपको।
लेकिन उससे पहले एक चीज यहाँ पर जो लिखी है डायहेड्रल एंगल, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो पढ़ लेते हैं। Butane is four membered carbon alkane with molecular formula C4H10। जो ब्यूटेन है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फोर मेंबर कार्बन चेन है, जिसे हम लोग C4H10 ये केमिकल फॉर्मूला से जानते हैं। In butane we will define dihedral angle theta as angle between the two methyl groups. ये कह रहे हैं कि जो डायहेड्रल एंगल होता है उसे हम लोग थीटा कहेंगे और ये दो CH3 group के बीच में होगा। मतलब यहाँ पर देखिए इस तरीके से ये दो CH3 के बीच, फिर ये दो CH3 के बीच, फिर ये CH3 के बीच, फिर ये दोनों CH3 के बीच, इसे हम कहते हैं डायहेड्रल एंगल, इसे हम कहेंगे थीटा। क्या बात समझ में आ रही है? अच्छा, इसके बाद वाला पेज यदि आपने नोट नहीं किया तो फटाफट नोट करो। अगर नोट हो गया होगा तो अब देखते हैं हम लोग एक ग्राफ। ग्राफ में एक तरफ आपके पास यहां पे है पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, और एक तरफ यहां पे आपके पास में है एंगल्स। वो एंगल्स हम लोग बना लेते हैं भाई इक्विडिस्टेंट पे। यहां पर जीरो होगा, उसके बाद यहां 60, फिर यहां पे रखेंगे हम 120, फिर 180, फिर बाद में 240, 300 एंड 360, कुछ इस तरीके से लिख दूं। देखो ये रहा 60 है, ये 120 है, ये है 180, उसके बाद है 240, देन है यहाँ पे 300 और यहाँ पे है 360। ठीक है, अब देखो सबसे पहले हम लोग करेंगे जीरो से स्टार्ट। जीरो डिग्री कब था? जब स्टार्टिंग में हमारे पास इस CH3 और CH3 पहले था, यहां पे जीरो डिग्री था, इसे हम क्या कह रहे थे? ए, और ये था इक्लिप्स्ड। अब हमें पता है कुछ देर पहले जब हम लोग पढ़ रहे थे इथेन के कुछ कंफर्मेशंस के बारे में, तो हमने देखा था कि जब वो इक्लिप्स फॉर्म कर रहा था तब सबसे ज्यादा एनर्जी उसमें थी, राइट। इक्लिप्स फॉर्म में स्टेरिक हिंडरेंस, टॉर्शनल स्ट्रेन, तमाम टॉर्शनल एनर्जी, तमाम चीजें थी, ठीक है, इसीलिए एनर्जी उसमें बहुत ज्यादा थी। तो ऐसे ही कुछ यहां पे भी हो रहा होगा, वहां तो हाइड्रोजन के बीच में था, यहां तो कार्बन है, ज्यादा बड़ा ग्रुप है, तो ज्यादा टॉर्शनल स्ट्रेन हो रहा होगा, राइट, ज्यादा स्टेरिक हिंडरेंस हो रहा होगा, ज्यादा एनर्जी होगी। जी हां, वैसा ही कुछ होता है। देखो अब ये रहा, यहां पर हम लोग मार्क कर लेते हैं ए, ठीक है, ये है ए। अब क्या हुआ, अब इन्होंने क्या किया, उसे रोटेट किया। रोटेट करने के बाद किस तरीके से हो गया वो, वो बन गया बी जब वो 60 डिग्री पे था, ठीक है, तो 60 डिग्री से रोटेट किया, कुछ इस तरीके से हुआ। अब आप देख सकते हैं कार्बन और कार्बन थोड़ा सा, थोड़ा सा एक में एक से दूर चले गए हैं, तो एनर्जी इसकी कम हो गई होगी। तो जी हाँ, ऐसा ही कुछ होता है, एनर्जी जो है इसकी वो घट जाती है और यहां पे आप देखिए यहां तक आ जाएगी लगभग। यह है हमारा बी पॉइंट, ए पे थी एनर्जी घट गई, यहां पे आ गई, ठीक है, क्लियर बात है। एक बार फिर से बनाते हैं इसे।
अब, अब क्या हुआ होगा, देखिए ध्यान से। अब ये फिर से रोटेट हुए, रोटेट होने के बाद अब कार्बन के पीछे क्या है, हाइड्रोजन। जब ये 120 डिग्री से रोटेट हो चुका था तो कार्बन के पीछे क्या है, हाइड्रोजन, इक्लिप्स फॉर्म है। क्या यहां पर भी स्टेरिक हिंड्रेंस हो रहा होगा? जी हां। तो क्या यहां पे एनर्जी थोड़ी बढ़ जाएगी? जी हां बढ़ जाएगी। तो क्या इतनी बढ़ जाएगी जितनी कार्बन कार्बन के स्टेरिक हिंड्रेंस थी? नहीं। क्या थोड़ी कम होगी? जी हां थोड़ी कम होगी। तो कम कितनी होगी? देखो यहां से ये थोड़ी सी बढ़कर जब 120 तक गई तो इसके लाइन में हम लोगों को बनाना है, यहां पर आएगा ये लगभग सी, ये यहां से उठकर यहां गई, ठीक है, यहां तक तो आ गई। अब क्या हुआ होगा, अब देखिए भाई फिर से रोटेट किया 60 डिग्री से यहां पे आया। अब देखिए कार्बन और ये हाइड्रोजन, पहले यहां पर था कार्बन कार्बन, अब कार्बन और हाइड्रोजन, ठीक है। अब लेकिन आप देख रहे हैं कि कार्बन और कार्बन ये जो दो एंगल बना रहे हैं, जो डायहेड्रल एंगल है यहां पे 180 डिग्री का हो गया है एंटी कंफर्मेशन में 180 डिग्री का हो गया है। अब हम बनाएंगे डी को जो कि 180 डिग्री का है, क्योंकि ये काफी ज्यादा दूर है तो एनर्जी जाहिर सी बात है यहां पे सबसे ज्यादा कम होगी, एनर्जी सबसे ज्यादा कम होगी। और एनर्जी और स्टेबिलिटी का रिश्ता तो हमें पता है एकदम विपरीत है, तो एनर्जी अगर बहुत ज्यादा तो स्टेबिलिटी बहुत कम, मतलब यहां पे स्टेबिलिटी बहुत कम होगी। अगर बात करें हम लोग यहां पर एनर्जी की, तो एनर्जी यहां पे बहुत कम है, तो स्टेबिलिटी क्या होगी, बहुत ज्यादा। तो आइए इसका भी ग्राफ में इंक्लूड करते हैं। मामला, मामला यहां पर यह होगा कि इधर तक आएगा कहीं डी और ये ऐसे रोटेट होकर यहां तक जाएगा। अब क्या होगा, क्या कुछ नया खेल है? देखो भाई फिर से रोटेट किया। अब जैसे ही हमने रोटेट किया तो अब देखिए फिर से यहां पर कार्बन और हाइड्रोजन एक दूसरे को इक्लिप्स बना रहे थे, तो पार्शियल इक्लिप्स है ये। तो पिछली बार हमने पार्शियल इक्लिप्स के लिए क्या किया था, हमने यहां पर सी बनाया था पार्शियल इक्लिप्स के लिए, देखिए सी ये रहा। तो क्या अब ये जो ग्राफ है फिर से इधर आएगा? नहीं, ये आगे जाएगा, 240 डिग्री पे आगे जाएगा, लेकिन क्या यही पोटेंशियल एनर्जी पे रुकेगा? जी हां वहीं पे रुकेगा, एनर्जी इनकी लगभग सेम होगी। तो यहां से ये उठकर जाएगा यहां। अच्छा फिर से बनाते हैं भाई, 240 डिग्री पे बनाना है हमें, बनाना है यहां, बनाएंगे कुछ इस तरीके से। देखो थोड़ा सुंदर भी तो लगना चाहिए ना, तुम समझते ही नहीं हो। ये बन गया, ठीक है। तो यहां पर है हमारे पास में ए बी सी डी हो गया और ये है ई, ठीक है। ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी एंड ई।
अब नेक्स्ट यहां पर ई के बाद में एफ आएगा, जिसमें कि आप देख सकते हैं यहां पर इस तरीके से डायहेड्रल एंगल बन चुका है, ठीक है, 60 डिग्रीज का। और यहां पे अब ये एक गॉच फॉर्मेशन बन चुका है। पिछली बार जब गॉच बना था तो हमने क्या बनाया था, पिछली बार बी 60 डिग्री सेल्सियस पे गॉच बना था। अब कितने 240 पे नहीं 300 पे गॉच बना है, ठीक है। तो गॉच बना है, पिछली बार जब गॉच बना था मतलब कि जो स्ट्रक्चर हमारा बी है ये हमने किस तरीके से बनाया था ग्राफ में, ये देखो। तो क्या फिर से यही आएगा? यहां नहीं आएगा, ये लाइन में आएगा जरूर। पोटेंशियल एनर्जी अब जो दूसरा गॉच है उसकी भी इसी की तरह होगी, मतलब ये आएगा 300 में, मतलब इसके लाइन में हमें बनाना है यहां पर। मैं आपको ग्राफ कैसे प्लॉट करना है ये भी साथ ही में बढ़ा रहा हूं, ठीक है, इस तरीके से। ये क्या है, ई के बाद एफ, क्लियर है। अब देखिए एफ के बाद क्या आता है, और 60 डिग्री से जब हमने रोटेट किया तो फिर से कार्बन और कार्बन के पीछे कार्बन आ गया, और यहां पे ये अब पार्शियल नहीं फुल इक्लिप्स है, तो जबरदस्त एनर्जी यहां पर है, इसीलिए जबरदस्त अनस्टेबल ये है, ठीक है, क्लियर बात है, ओके। देखो भाई अब ये ग्राफ जाकर खत्म होगा कुछ यहां पर, ठीक है, हाँ ये आ गया हमारा जी। ये क्या था, ये था इक्लिप्स्ड। फिर बी क्या बना हमारा, बी बना हमारा गॉच, लिख देते हैं यहां पे गॉच, ठीक है। उसके बाद सी आया, सी क्या था, पार्शियली इक्लिप्स्ड। फिर डी आया, डी क्या था हमारा, एंटी। उसके बाद फिर से पार्शियली इक्लिप्स्ड, फिर से गॉच, ठीक है। तो इस तरीके से ये ग्राफ हमने बनाया है, और ये ग्राफ है हमारे एन ब्यूटेन का, एन ब्यूटेन के कंफर्मेशंस का ये ग्राफ है। I hope आपको एकदम बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। एक बार फिर मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, देखिए ध्यान से। सबसे पहले हमने क्या किया, कंफर्मेशन ऑफ एन ब्यूटेन में हमने यहां पर उसका सी हॉर्स स्ट्रक्चर बनाया। तो सी हॉर्स स्ट्रक्चर बनाने के बाद हमने उसे कन्वर्ट किया न्यूमन्स प्रोजेक्शन में। न्यूमन्स प्रोजेक्शन में कन्वर्ट करने के बाद हमने देखा कि कार्बन के पीछे कार्बन आ रहा था यहां पर, तो ये एक इक्लिप्स फॉर्म तैयार कर रहा था जब हमने उसे रोटेट नहीं किया था। फिर हमने उसे रोटेट किया, जैसे ही हमने इसे रोटेट किया तो अब यहां पर कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर ये बना रहा था और इसे हम लोग कहते हैं गॉच, ठीक है। उसके बाद फिर से हमने 60 डिग्री से रोटेट किया, अब कार्बन के पीछे हाइड्रोजन था, इक्लिप्स तो ये था लेकिन फुल ही नहीं, पार्शियल इक्लिप्स था। आपने देखा होगा ना चंदा मामा जब हमारे सूरज मामा, मामा क्या है सूरज, चंदा मामा है, सूरज क्या है, चाचा, चलो ठीक है जो भी है। तो सूरज के सामने जब चांद आ जाता है तो हल्का सा कभी-कभी क्या होता है, आधा होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, पार्शियल इक्लिप्स कहते हैं। तो ऐसे ही कुछ इन्होंने यहां पे नाम दे दिया, पार्शियल इक्लिप्स है। फिर 60 डिग्री से रोटेट किया, फिर बाद में हो गया ये एंटी, सबसे स्टेबल कंफर्मेशन। क्यों? सबसे कम एनर्जी यहां पे है।
उसका भी हम लोग देखेंगे भैया, टेंशन मत लो। उसके बाद में यहाँ पर हमने और 60 डिग्री से रोटेट किया तो फिर से पार्शियल इक्लिप्स्ड हुआ, फिर और हमने 60 डिग्री से रोटेट किया तो हमें गॉच फॉर्मेशन मिला, फिर फाइनली हमने जब 60 डिग्री से रोटेट किया तो हमारा स्ट्रक्चर फिर से उसी जगह आ चुका था जो कि एक इक्लिप्स स्ट्रक्चर था, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पर हमने ये ग्राफ देखे और ग्राफ में अगर हम लोग दो चीजों की बात कर लेते हैं भाई, एक है हमारे पास में एनर्जी, बताएँगे आप कि एनर्जी सबसे ज्यादा कहाँ पर थी, सबसे ज्यादा एनर्जी भैया, सबसे ज्यादा एनर्जी यहाँ पर हमें दिख रही है पोटेंशियल एनर्जी ए और जी में, तो लिख देते हैं इसे ए इक्वल टू जी, ठीक है, इसकी सबसे ज्यादा एनर्जी है। उसके बाद में सी और ई, तो C equal to E, clear है। उसके बाद में किसकी एनर्जी है, उसके बाद में हमारे डी भैया एंटी वाले, तो डी, ठीक है। अब ये हो गया एनर्जी की बात। अब अगर हम लोग स्टेबिलिटी की बात करना चाहें तो इसका ये एकदम अपोजिट होगा, क्योंकि energy is inversely proportional to stability. तो यदि हम लोग स्टेबिलिटी की बात करना चाहें, स्टेबिलिटी की बात करना चाहे तो किस तरीके से होगी स्टेबिलिटी, तो भैया सबसे ज्यादा स्टेबल, उल्टा कर दो इसको, डी हमारा सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, उसके बाद में सी इक्वल टू ई होगा स्टेबिलिटी में, उसके बाद में यहाँ पर ए इक्वल टू जी होगा। क्लियर बात है। तो मैंने आपको एनर्जी का ऑर्डर बता दिया, स्टेबिलिटी का ऑर्डर बता दिया, गॉच क्या होता है, एंटी क्या होता है, किस तरीके से रोटेशन होता है, किस तरीके से इक्लिप्स्ड होता है, किस तरीके से पार्शियली इक्लिप्स्ड होता है, ये सारी तमाम बातें मैंने आपको बता दी है। तो नोट कर लो, फिर उसके बाद बढ़ते हैं आगे। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमें जानना जरूरी है, तो आइए वो भी हम लोग पढ़ लेते हैं, जान लेते हैं। Although each 60 degree bond rotation converts a staggered conformation into an eclipsed conformation or vice versa, ये तो हमने देखा है already. Neither all the staggered conformation nor all the eclipsed conformation are the same. ना ही सारे स्टैगर्ड सेम है, ना ही वो जो इक्लिप्स बन रहे हैं बार-बार वो सेम है। जाहिर सी बात है सेम तो नहीं है, अलग-अलग है। इक्लिप्स में कहीं पर कार्बन के पीछे कार्बन है तो कहीं पे कार्बन के पीछे हाइड्रोजन है, ठीक है, तो अलग-अलग तो है ही। Staggered conformation at theta equal to eighty, 180 degrees, मतलब ये कह रहे हैं कि जब थीटा आपका 180 था, मतलब डायहेड्रल एंगल की ये बात कर रहे हैं, with the methyl groups pointing in the opposite direction is known as anti, जैसा कि मैंने आपको बताया ये रहा, ठीक है, एंटी हम इसे कहते हैं। A staggered conformation with two large groups 180 degree from each other is called as anti. Staggered conformation with theta equal to 60 degree, मतलब क्या, ये रहा theta equal to 60 degree इस तरीके से, तो आप इसे क्या कहते हैं, with two methyl groups towards left and right to each other known as gauche. ये हमने अभी देखा, गॉच कह रहे थे हम इसे, ये देखिए इसके बाद में staggered conformation with two larger groups 60 degree from each other is called as gauche. Anti is more stabilized than gauche conformation because of less repulsion between the two methyl groups. जाहिर सी बात है ये जो एंटी यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये काफी ज्यादा स्टेबल है इस गॉच से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इन दोनों के बीच में रिपल्जन भारी मात्रा में हो रहा है, लेकिन यहाँ पर ये एंटी होने की वजह से दूर है ये बल्कि ग्रुप्स आपस में एक दूसरे से, इसीलिए यहाँ पर रिपल्जन नहीं के बराबर है और इसी कारण ये ज्यादा स्टेबल होता है as compare to the gauche. Anti is most stable conformation, ठीक है। तो ये चीज आपने ध्यान रखना है। इसके बाद में एक बार फटाफट इसे नोट कर लो, इंपॉर्टेंट है सारी बातें ऑलरेडी मैंने आपको बता दी है, लेकिन नोट्स में भी तो होनी चाहिए। तो इसके बाद बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट एक एकदम छोटा सा पार्ट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, लेकिन हम उसे छोड़ेंगे नहीं क्योंकि क्या पता एग्जाम में आ जाए तो, ठीक है। तो है हमारा पार्ट ये mole fraction of anti and gauche. Mole fraction आपको पता है क्या होता है। मोल फ्रैक्शन एक टर्म है जो कि हम लोग पढ़ते हैं मोल कंसेप्ट वाले चैप्टर में, राइट। तो अगर आपने पढ़ा है मोल कंसेप्ट वाला चैप्टर तो बहुत ही बढ़िया, आपको आराम से समझने वाला है। आइए देखते हैं। Mole fraction of anti and gauche, that is the mole fraction of stable conformations. अच्छा, एक एंटी था और एक गॉच था, यही दो थे सबसे ज्यादा स्टेबल, ठीक है। तो इनका मोल फ्रैक्शन हम लोग ले रहे हैं, can be calculated if the dipole moment of anti and gauche conformations are known. अगर यदि हमारे पास में गॉच एंड एंटी ये दोनों कंफर्मेशंस का डाइपोल मोमेंट मौजूद है तो हम आराम से इनके क्या निकाल सकते हैं, मोल फ्रैक्शंस निकाल सकते हैं। अब डाइपोल मोमेंट जो है कंपाउंड का किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, it is dipole moment of A या फिर अल्फा आप कह लो, इसे हम एंटी का कंफर्मर कहेंगे, ठीक है। Mole fraction of A plus dipole moment of gauche into mole fraction of the gauche, ठीक है। अब मोल फ्रैक्शन क्या होता है ये हमें पता है भैया, किसी भी दो पर्टिकुलर हमारे पास चीजें हैं उसका मोल फ्रैक्शन यदि हम लोग ऐड करते हैं तो हमेशा हमेशा उसका जो सम है ये वन आने वाला है, ठीक है। तो उसका सम क्या आएगा, वन आएगा। इसके बाद में अगर हम लोग मोल फ्रैक्शन देखें कि ये एक्स अल्फा क्या लिखा हुआ है, तो ये है mole fraction of anti conformer, यह है mole fraction of gauche conformer, ठीक है। यहाँ पे एच ई ये रहेगा, स्पेलिंग की थोड़ी सी मिस्टेक है। उसके बाद में यहां पर लिखा है डायपोल मोमेंट जो है टोटल जो कंपाउंड का, ये डिबाइज में होता है, ये इसका यूनिट है। Mole fraction of other skew conformations is generally zero because they are highly unstable, ये काफी ज्यादा अनस्टेबल होते हैं। बाकी जितने भी तमाम, अच्छा तुम्हें क्या लग रहा है कि जितने मैंने तुमको बना के दिखाए हैं क्या उतने ही कंफर्मेशंस हैं? भैया अनगिनत इन इन्फिनिटी कंफर्मेशंस यहां पे है। ये तो हमने सिर्फ मात्र उसको 60-60 से रोटेट करके देखा है, लेकिन इनके बीच में ये जीरो से लेके 60 पर कितने सारे एंगल है, मैं आपको क्या बताऊं, इनफाइनाइट, ठीक है, इनफाइनाइट है। तो इतने सारे कंफर्मर्स हैं, लेकिन उसमें सबसे ज्यादा स्टेबल अगर हम देखें तो गॉच और एंटी है, एंटी सबसे ज्यादा, उसके बाद गॉच, और बाकी जितने भी कंफर्मेशंस आते हैं ये हम लोग नहीं देख रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये काफी ज्यादा अनस्टेबल है। बस यही चीज इन्होंने यहां पर कही है। अब देखिए एक एग्जाम्पल देखते हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है हमें इस पर्टिकुलर चीज का। तो एग्जाम्पल में यहां पर लिखा हुआ है कि फॉर वन टू डाइक्लोरोइथेन, ठीक है, डाइक्लोरोइथेन एग्जाम्पल है हमारे पास में, और इन्होंने दिया है कि इसका जो डाइपोल मोमेंट है कंपाउंड का ये है वन डिबाई, और साथ ही में इन्होंने बताया है कि जो हमारे पास में गॉच कंफर्मेशन है उसका डाइपोल मोमेंट है 5.55। आसान सी बात है, okay. Find out the mole fraction, ये कह रहे हैं कि आप मोल फ्रैक्शन बताइए एंटी कंफर्मेशन वाला, ठीक है। अच्छा, तो अब हमारे पास में फॉर्मूला है कि डाइपोल मोमेंट का फॉर्मूला किस तरीके से होता है कंपाउंड का किसी एक, ठीक है। तो अब इसमें हम लोग जो वैल्यूज हमारे पास है वो पुटअप कर दीजिए, एकदम आसान है, कुछ नहीं, आपको यदि फॉर्मूला याद है तो बात हो गई, काम खत्म, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जो जो वैल्यूज गिवन है वो बस इसमें पुट करनी है। आपके पास अगर ये फॉर्मूला है तो बहुत बढ़िया, आपके पास काम खत्म, ठीक है, सारा काम अपने आप हो जाएगा भाई। ये वाला फॉर्मूला अगर आपको याद है, जो कि कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, एकदम आसान फॉर्मूला है, ये याद है तो बात खत्म। देखिए क्या करना है, ये हमें दिया हुआ है वन डिबाई इक्वल टू, अब ये क्या है, डायपोल मोमेंट ऑफ एंटी, यहां पे हमने लिख दिया जीरो इंटू, यहां पे लिख दिया हमने मोल फ्रैक्शन ऑफ एंटी, क्योंकि हमें वो फाइंड आउट करना है, plus 5.5 into mole fraction of ji gauche conformation. उसके बाद जैसे ही आप इसे सॉल्व करते हैं तो आप यहां पे आ जाएंगे mole fraction of gauche equal to 0.18 आपका आंसर आएगा। और क्योंकि हमें पता है किसी भी दो अलग-अलग सब्सटेंस का मोल फ्रैक्शन यदि हम लोग ऐड करते हैं तो 1 आता है, तो इस पर्टिकुलर चीज से हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं कि जो एंटी है इसका क्या होने वाला है, ठीक है, क्या मोल फ्रैक्शन। तो सबसे पहले हमें यहां पर मोल फ्रैक्शन किसका मिला, यहां पर गॉच का मिला। उसके बाद में हमने यहां पर इन्हें ऐड किया, ऐड करने के बाद सब हमें पता है कि 1 आता है, तो उसके अकॉर्डिंग हमने सॉल्व करके यहां पर 0.82 ये जो आंसर हमें पूछ रहे थे मोल फ्रैक्शन का ऑफ एंटी कंफर्मेशन वो हमने दे दिया है, ठीक है। तो एकदम आसान है, इस तरीके से है ये एंटी कंफर्मर। देखिए एक सीएल ऊपर तो एक सीएल नीचे, एकदम आराम से। अब यहां पर जो आप देख रहे हैं dipole moment of anti zero क्यों लिया है, आपको लग रहा होगा कि भैया यहां पे आपने तो बताया नहीं, इसे जीरो क्यों ले लिया आपने अचानक। अरे जीरो आपको डायपोल मोमेंट निकालना नहीं आता, एकदम आसान है। देखो क्या है, यहां से यहां जा रहा होगा भाई और ये यहां से यहां जा रहा होगा, आपस में ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं डायपोल मोमेंट्स। यस, तो इसका डायपोल मोमेंट क्या आएगा, डायपोल मोमेंट तो जीरो ही आएगा ना, बोलो।
यार गजब करते हो यार, दुखी कर देते हो कभी-कभी। अगर ये भी नहीं समझा कि यहां पर मैंने जीरो क्यों लिखा तो यार कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलो ठीक है, कोई बात नहीं, क्या करूं मैं, यहां से तो आपको मैं पीट भी नहीं सकता, चलो छोड़ो, ठीक है। तो इतना ये चीज आप याद रखें, छोटा सा टॉपिक है हमारा यहां पर मोल फ्रैक्शन एंड एंटी गॉच का, तो एकदम आसान है, आपको बस एक मात्र फॉर्मूला यहां पर जो याद रखना है वो है ये, बाकी थोड़ा सा आपका कॉमन सेंस आप यूज करेंगे अगर है, जो कि होना ही चाहिए, तो उसके बाद आप लोग आराम से इस चीज को सॉल्व कर सकते हैं। तो फटाफट से इसे नोट कर लो, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एकदम ताजा टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं। I personally like this topic, बहुत बढ़िया है, इजी है, मार्क्स यहाँ पे स्कोर हो जाते हैं और, अ, समझ में भी जल्दी आ जाता है। देखो साइक्लोअल्केन्स एंड रिंग स्ट्रेन। तो अब यार ये रिंग स्ट्रेन क्या होता है? क्या रिंग में भी स्ट्रेन होता है? जी हाँ बिल्कुल होता है। सबसे ज्यादा स्ट्रेन कौन से रिंग में होता है? थ्री मेंबर्ड रिंग में होता है सबसे ज्यादा स्ट्रेन, ठीक है। और उसके साथ में बाकी फिर चीजें बदलती रहती है, वो कैसे बदलती है, क्यों बदलती है, क्या होता है, वो हम लोग देखेंगे। देखो the cyclic compounds with five और सिक्स मेंबर्ड रिंग्स, ये कह रहे हैं कि जो तीन और चार मेंबर रिंग मौजूद है ये इतने स्टेबल नहीं है जितने कि हमारे फाइव मेंबर्ड और सिक्स मेंबर्ड वाली जो चेन्स हैं। तो पांच मेंबर्ड और छह मेंबर्ड वाली जो चेन है, यानी कि जो बेंजीन है, जो पेंटेन है, साइक्लोपेंटेन जिसे हम कहते हैं, ये थोड़े ज्यादा स्टेबल होते हैं। लेकिन जो प्रोपेन है, साइक्लोप्रोपेन या फिर साइक्लोब्यूटेन, ये थोड़े कम स्टेबल होते हैं क्योंकि स्ट्रेन यहां पे होता है। अगर आपके पास में मॉडल बॉक्स है तो आप खुद भी बनाकर इन रिंग्स को देख सकते हैं और वहां पे आप देखेंगे कि स्ट्रेन एक्चुअली नजर आएगा। आप वहां पर ज्वाइन कीजिए तीनों बॉन्ड्स को, जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपको स्ट्रेन नजर आएगा। कैसे नजर आएगा? जो बॉन्ड्स आप लोग बना रहे होंगे वो आसानी से वहां पे ज्वाइन नहीं होंगे, वो ज्वाइन नहीं हो पाएंगे, अपने आप थोड़ी देर बाद निकल जाएंगे। यदि आपने कभी जीवन में मॉडल बॉक्स देखा है तो वाओ, लेकिन नहीं देखा है तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपके सामने ले आऊं और आपको खुद स्वयं वो मॉडल बॉक्स एक बार, है ना, मॉडल बॉक्स दिखाऊं, मॉडल्स बना के दिखाऊं, दिखाऊंगा, कोशिश करूंगा, पूछता हूं अमन भैया से कि क्या है हमारे पास, तो अगर होगा तो हम लोग जरूर उसे यूज करेंगे और विजुअलाइज करके देखेंगे, ठीक है। तो यहां पर एक चीज हमें समझ में आ गई कि जो हमारे तीन और चार मेंबर्ड रिंग्स हैं ये कम स्टेबल है as compare to that of five and six, ठीक है। जर्मन केमिस्ट थे एक, उनका नाम था बेयर, सजेस्टेड that, इन्होंने सलाह दी that stability of cycloalkane could be predicted by determining how close the bond angle of the planar cycloalkane is to the optimal tetrahedral bond angle of 109.5. ये कह रहे हैं कि आपका जो बॉन्ड के अंदर एंगल है, मतलब आपकी रिंग है, ठीक है, let's say suppose यहां पर ये रिंग है और ये आपके पास में एक एंगल है दो बॉन्ड्स के बीच, ये एंगल क्या पास में है हमारे 109.5 जो टेट्राहेड्रल का एंगल होता है, यदि इसके ये पास में है तो ये स्टेबल होगा, यदि इसके ये पास में नहीं है, बहुत कम है, बहुत ज्यादा है, तो ये अनस्टेबल होगा, ऐसा इन्होंने सजेशन दिया, ठीक है।
The bond angle in the cyclopropane is 60 degrees. Cyclopropane में जो बॉन्ड एंगल होता है, ये देखो साइक्लोप्रोपेन में जो बॉन्ड एंगल होता है वो 60 डिग्री का होता है मात्र। साइक्लोब्यूटेन में 90 डिग्री का होता है। फिर हम लोग जब पाँच मेंबर रिंग में आ जाते हैं तो यहाँ पर ये 90 से 108 हो जाता है, जो कि काफी करीब है हमारे 109.5 डिग्री से। यस और नो? बिल्कुल करीब है। उसके बाद में जब हम सिक्स मेंबर की तरफ आते हैं तो सिक्स मेंबर में भी 120 थोड़ा सा करीब ही है, तो ये 10 का डिफरेंस है, ज्यादा नहीं, ठीक है, तो करीब ही है। उसके बाद में जब हम साइक्लोहेप्टेन में जाते हैं तो ये एंगल काफी ज्यादा दूर जा रहा है, तो इतना स्टेबल वो नहीं होगा जितना कि यहाँ पे फाइव और सिक्स मेंबर होगा, और इतना स्टेबल तो नहीं होगा। बहुत ज्यादा अनस्टेबल कौन है? साइक्लोप्रोपेन और साइक्लोब्यूटेन, क्योंकि काफी अंतर है इसका इस टेट्राहेड्रल के बॉन्ड एंगल से, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है कि एंगल स्ट्रेन भारी मात्रा में यहाँ पे मौजूद होता है, लेकिन साइक्लोपेंटेन, साइक्लोहेक्सेन में या फिर साइक्लोहेप्टेन में थोड़ा कम ही होगा, तो ये यहाँ पर नहीं होता है। तो ये स्टेबल रिंग्स होती है हमारी, साइक्लोअल्केन्स के रिंग्स स्टेबल होती है ये वाली, और ये वाली स्टेबल नहीं होती है। क्यों? Because of angle strain, ठीक है। तो एक बार फटाफट ये सारी चीजें नोट कर लो, अपने बुक में लिख लो। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन हमारे पास में है ये वाली, सेकंड वाला पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है 109 डिग्री पॉइंट 109.5 डिग्रीज का, और बाकी सब आपको पता है। एक बार फटाफट इसे नोट करो, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट अब जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है कंफर्मेशन ऑफ साइक्लोहेक्सेन। जी हाँ, सिक्स मेंबर रिंग साइक्लोअल्केन है ना, तो साइक्लोहेक्सेन हम इसे कहते हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। A planar cyclohexane ring would experience angle strain. ये कह रहे हैं कि अगर आपके पास जो साइक्लोहेक्सेन रिंग है ये प्लेनर है तो डेफिनेटली यहाँ पर एंगल स्ट्रेन होगा, और यार प्लेनर तो होती ही है, एंगल स्ट्रेन तो होगा ही, ठीक है। देखो अगर आपके पास में कुछ इस तरीके से रिंग है, साइक्लोहेक्सेन रिंग, इसका एंगल कितना है भाई? इसका एंगल हमने देखा था 120 डिग्रीज होता है, जो कि काफी ज्यादा है 109.5 डिग्री से, ठीक है। यह है टेट्राहेड्रल वाला, राइट। तो देखिए अब आगे, carbon atom would be 120 degrees and the torsion strain because of all the hydrogens on adjacent carbon atom would be eclipsed. ये क्या कह रहे हैं? एडजेसेंट कार्बन पे जो यहाँ पर देखिए इधर और इधर, अच्छा थोड़ा सा हम इसे एक काम करते हैं, इस तरीके से बना के देखते हैं। ये देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन है, बोलो क्यों नहीं है? बिल्कुल है। उसके बाद यहाँ पे और यहाँ पे भी होंगे, जी हाँ बिल्कुल है। तो ये जो दो हाइड्रोजन है आपस में इक्लिप्स फॉर्म कर रहे हैं, जी हाँ। और हमने देखा था कि जब इक्लिप्स फॉर्म हो रहा है तो एनर्जी वहाँ पे हाईएस्ट होती है, जब एनर्जी हाईएस्ट है तो अनस्टेबिलिटी हाईएस्ट होगी, यस जी हाँ बिल्कुल। तो एनर्जी जब हाईएस्ट है तो अनस्टेबिलिटी भी ज्यादा होगी, इसीलिए यहाँ पर जब सिक्स मेंबर रिंग की बात आ रही है तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इतना स्टेबिलिटी यहाँ पे नहीं है, लेकिन है, है बहुत स्टेबिलिटी है, लेकिन नहीं भी है थोड़ी सी, क्योंकि हाइड्रोजन जो है वो इक्लिप्स में आ जाते हैं, एंगल जो है यहाँ पे थोड़ा सा दूर हो जाता है 109 से, तो एकदम परफेक्ट नहीं है लेकिन खराब भी नहीं है, ठीक है। तो इसे नोट कर लो फटाफट, फिर बढ़ते हैं और आगे डिटेल में। नेक्स्ट है the cyclic compounds most common found in nature contain six membered ring. Most commonly जो साइक्लिक कंपाउंड्स पाए जाते हैं, बहुत सारे तमाम जितने भी कंपाउंड्स हैं उसमें जो साइकिल पाई जाती है, जो रिंग पाई जाती है, वो सिक्स मेंबर्ड की होती है मोस्टली, ठीक है। अब देखिए आगे, in reality cyclohexane adopt a puckered formation, puckered conformation called the chair form. एक अजीब तरीके की कंफर्मेशन होती है, उसे चेयर फॉर्म हम लोग कहते हैं, which is more stable than any other possible conformation, जो कि बाकी सारे कंफर्मेशन से ज्यादा स्टेबल होती है। किस तरीके से होती है वो देखिए, इस तरीके से आप बनाएँगे। इसको बनाने की भी टेक्निक है, बहुत दिक्कत होती है कई बच्चों को यहाँ पर, अ, बनाने में इसे, तो प्रैक्टिस करना है पांच दस बार। कैसे करना है मैं आपको बताता हूं। देखिए इस तरीके से बनाना है एक लाइन, उसके बाद थोड़ा सा पीछे से स्टार्ट करना है दूसरी लाइन को, ठीक है। इक्वल लेंथ की कोशिश करना कि बन जाए, ठीक है। उसके बाद यहां से इस तरीके से इन्हें जोड़ दो और एक मुंडी नीचे, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो सुंदर बन जाएगा एकदम। वरना मैंने देखा है कि कुछ बच्चे ऐसे बनाते हैं, कुछ ऐसे बनाते हैं, ऐसे नहीं करना। ये तो मैंने बहुत सुंदर बना दिया वैसे <laughs> लेकिन ऐसे नहीं बनाना है। देखो इस तरीके से बनाना है। अब यहां पर क्योंकि एक साइक्लोहेक्सेन की रिंग है तो यहां पर होंगे हाइड्रोजन्स लगे हुए हैं, बोलो। तो एक हाइड्रोजन होता है इस तरफ और एक हाइड्रोजन होता है इस तरफ। इसे हम कहते हैं एक्सियल और इसे हम कहते हैं इक्विटोरियल। ये इक्विटोरियल हाइड्रोजन है और ये एक्सियल हाइड्रोजन है। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर भी ऐसे ही होगा, ये होगा हाइड्रोजन, ये होगा एक्सियल और ये होगा हाइड्रोजन, ये होगा इक्विटोरियल, ठीक है। कुछ इस तरीके से ही एक्सियल इक्विटोरियल यहां पे भी और कुछ इसी तरीके से एक्सियल इक्विटोरियल यहां पे भी होंगे, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर भी ऐसे ही होगा क्या? जी हां, यहां पे भी एक्सियल इक्विटोरियल, यहां पे भी होगा एक्सियल और इक्विटोरियल। लिख दूं, जहां पे ए लिखा है वो है एक्सियल और जहां पे ई लिखा है वो है इक्विटोरियल। कुछ इस तरीके से हाइड्रोजन की यहां पर प्लेसमेंट्स होती है, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर है हमारा चेयर फॉर्म का, ठीक है। तो चेयर फॉर्म इस तरीके से हम लोग बनाते हैं। अब इसे क्या हम लोग न्यूमन प्रोजेक्शन में बना सकते हैं? हाँ, खतरनाक दिखता है लेकिन बना सकते हैं। तो आइए हम लोग इसे अब न्यूमन प्रोजेक्शन में बनाते हैं। तो न्यूमन प्रोजेक्शन में बनाने के लिए हमें यहां से इस तरफ से इसे देखना होगा, इस तरफ से देखना होगा। तो जब हम इस तरफ से देखते हैं तो किस तरीके से हमारा स्ट्रक्चर बन के आता है, देखिए कैसे बनाना है, क्या करना है मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान देना है। थोड़ा सा पेचीदा मामला है लेकिन इंपॉसिबल नहीं है। देखो एक रिंग यहाँ बन गई, एक रिंग यहाँ बन गई, ठीक है, ओके राइट। अब क्योंकि हम लोग यहाँ से देख रहे हैं तो ये वाला हमें कार्बन सामने नजर आ रहा होगा, बोलो जी हाँ बिल्कुल सामने नजर आ रहा होगा। तो कैसे बनाएँगे इस कार्बन को, ये देखो कहाँ है भाई, नीचे है क्या? हाँ नीचे है। तो हम लोग इसे इस तरीके से बना देते हैं। ये एक कार्बन है सामने वाला, ठीक है, और ये दूसरा कार्बन, राइट। अब इस तरीके से यहाँ पे होगा एक सी एच टू और दूसरा वाला यहाँ पर, ठीक है, क्लियर है। अब नेक्स्ट बाकी हमें यहाँ पर पीछे भी कुछ होगा क्या? जी हाँ, इसके एग्जैक्टली पीछे एक कार्बन है। ये जो डॉट है ये एक कार्बन है। कौन सा कार्बन है ये? ये वाला कार्बन है, बोलो, ठीक है। अब ये वाला कार्बन कौन सा है भाई? ये वाला कार्बन ये रहा, ये डॉट, ओके। ये जो पीछे सर्कल है ये कौन सा कार्बन है? ये है ये वाला कार्बन, ये पीछे वाला सर्कल ये वाला कार्बन है। और ये वाला कार्बन कहां है फिर? ये वाला सर्कल। इमेजिनेशन यहां पे बहुत ज्यादा जरूरी है। यदि आप सही तरीके से इमेजिन कर पा रहे हैं तभी आप इसे सोच पाएँगे, समझ पाएँगे, आगे कुछ कर पाएँगे, वरना इमेजिन करो, इमेजिन करो, ठीक है। अब नेक्स्ट जो पीछे वाले यहां पर कार्बन्स हैं इनको क्या क्या लगा है भाई? यहां पर देखिए एक कार्बन लगा हुआ है, तो इसे भी बना देते हैं, अलग कलर से बनाते हैं ताकि डिस्टिंग्विश कर पाए हम लोग आसानी से। तो देखो ये रहा सी एच टू और यहां से ये ज्वाइन है इधर, ठीक है, इस तरीके से। अब हमने बना दिए हैं टोटल जितने भी हमारे साइक्लोहेक्सेन में कार्बन है, ठीक है। कैसे? एक, दो, दो कार्बन हो गए, ओके। तीसरा ये डॉट, चौथा ये वाला डॉट, पांचवा ये वाला सर्कल और छठवां ये वाला सर्कल। तो टोटल छह कार्बन जो साइक्लोहेक्सेन की रिंग में मौजूद होते हैं वो हमने सब बना दिए। अब हमें बनाना है हाइड्रोजन, ठीक है। तो देखो क्या करना है भाई, ये हाइड्रोजन एक, ये हाइड्रोजन दूसरा, एक्सियल इक्वेटोरियल, क्लियर बात है। ये एक हाइड्रोजन और ये एक हाइड्रोजन, ये एक्सियल, ये इक्वेटोरियल, क्लियर है। दो और दो चार और दो छह और दो कितने हो गए आठ, क्लियर बात है। क्या और हाइड्रोजन बचे हैं? जी हाँ, और हाइड्रोजन बचे हैं हमारे पीछे वाले, यहाँ पर जो रिंग वाला कार्बन है इनके हाइड्रोजन बचे हुए हैं, तो वो भी हम लोग बनाते हैं। ये रहा एक हाइड्रोजन और यहाँ पे ये रहा एक हाइड्रोजन, उसके बाद में यहाँ पर ये रहा दूसरा हाइड्रोजन और ये रहा एक और हाइड्रोजन। तो अगर हम लोग बात न्यूमन प्रोजेक्शन की करें, कुछ इस तरीके से दिखता है हमारा, ठीक है। देखो भाई ऐसा होना चाहिए था और अब न्यूमन में ऐसा दिखता है। ये है चेयर फॉर्म, ये भी चेयर ही है, लेकिन न्यूमन प्रोजेक्शन में कुछ इस तरीके से दिखता है। ये वाला कार्बन, अच्छा चलो मार्क करते हैं अलग अलग कलर से हम सारे कार्बन्स को, ठीक है। देखो सबसे पहले कौन सा कलर ले, ये तो है ही। देखो ये वाला जो कार्बन है, ये वाला रेड वाला, ठीक है, ये कौन सा है कार्बन, ये रहा, ये सी एच टू, ठीक है, याद रखना है, ये वाला है वो। क्लियर है? इसके बाद में अलग कलर देते हैं। अब ये जो कार्बन है, ये वाला, ये कहां है भाई, ये वाला कार्बन है, ये वाला सी एच टू। क्लियर बात है, ये वाला कार्बन है वो। आप अच्छे से इमेजिन कर पाएंगे अगर मैं डिफरेंशिएट कर दूंगा तो, इसीलिए कर रहा हूं। देखो नेक्स्ट एक और कलर देते हैं अलग, कौन सा दे भाई, ऑरेंज। देखो ये दोनों कार्बन्स कौन से बताना जरा, ये दोनों कार्बन्स हैं, ये वाला और ये वाला कार्बन, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा कलर लें, कुछ बचा है भी, व्हाइट बचा है, चलो ठीक है। तो अब ये वाले कार्बन्स कौन से हैं, तो भैया ये वाले कार्बन्स कौन से हैं, तो आइए देखिए, ये रहे, ये जो रिंग आपको नजर आ रही है, ये रिंग, इसका कलर मैं चेंज कर रहा हूं व्हाइट, ठीक है। तो ये वो कार्बन्स हैं, ये रिंग नजर आ रही है, इसका भी कलर चेंज कर रहा हूं, व्हाइट बना रहा हूं। तो ये पर्टिकुलर हमारे पास स्ट्रक्चर है। मैंने एकदम बढ़िया तरीके से आपको हर एक कार्बन को अलग-अलग कलर करके बता दिया है कि कौन से कार्बन्स कौन से हैं। तो I hope अब आप थोड़ा सा इमेजिन इसे कर पाओगे, और जब तक आप इमेजिन कर रहे हो फटाफट से नोट्स बना लो, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। आपको पता है ये जो चेयर कंफर्मेशन है कितना ज्यादा स्टेबल कर देता है चीजों को। ये जो चेयर कंफर्मेशन बनता है, ये जो एंगल स्ट्रेन है इसे भी नॉर्मलाइज कर देता है, इसे भी फिक्स कर देता है, और साथ ही में जो हाइड्रोजन थे जो एक दूसरे को इक्लिप्स हो रहे थे, जब हमने एक फ्लैट रिंग बनाई थी, हमने देखो स्टार्टिंग में एक ऐसी रिंग नहीं बनाई थी, कुछ इस तरीके से बोलो, राइट। इसमें मैंने आपको बताया था कि जो हाइड्रोजन्स हैं ये एक दूसरे को क्या हो रहे हैं, ये एक दूसरे को इक्लिप्स हो रहे हैं, बोला था मैंने। इक्लिप्स होने के कारण एनर्जी बढ़ रही है, एनर्जी बढ़ने के कारण अनस्टेबिलिटी बढ़ रही है। लेकिन जब इसका बनाया गया एक चेयर कंफर्मेशन कुछ इस तरीके से, तो यहां पर जो हाइड्रोजन्स हैं, ये देखिए यहां पर जो हाइड्रोजन है, और आप बात करेंगे अगर यहां के हाइड्रोजन्स की, तो ये एंगल कुछ इस तरीके से शिफ्ट हो गया है, कुछ इस तरीके से ये रोटेट हो रहा है, कुछ इस तरीके से अपने आप को ढाल रहा है कि ये जो हाइड्रोजन्स हैं ये अब आपस में इक्लिप्स नहीं, ये स्टैगर्ड है।
ये स्टैगर्ड फॉर्म में नजर आएंगे आपको, इक्लिप्स नहीं नजर आएंगे। सामने वाले कार्बन्स कौन से हैं भाई? सामने वाले यहां पर ये, ये जो बॉन्ड मैं डार्क कर रहा हूं ये है सामने वाले हमारे कार्बन्स। चलो ये अब आगे देखेंगे, पहले यहां पर कुछ पंक्तियां पढ़ लेते हैं। यहां पर लिख देता हूं मैं एंगल जो है, ये एंगल अब इसका बढ़िया हो गया है, स्टेबल हो गया है। देखिए, the chair conformation is so stable because it eliminates the angle strain. ये एंगल स्ट्रेन को निकाल देता है। सारे के सारे जो कार्बन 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 के बीच में जो बॉन्ड एंगल्स बन रहे हैं ये 109 डिग्रीज के हैं। देखो भाई, एंड द टॉर्शनल स्ट्रेन, जो टॉर्शनल स्ट्रेन आ रहा था हाइड्रोजन के बीच में, right, all hydrogen on adjacent carbon atoms are staggered and not eclipsed. ये अब स्टैगर्ड है और इक्लिप्स्ड नहीं है, और इसी वजह से स्टेबिलिटी जो है चेयर फॉर्म की ज्यादा हो जाती है इस फ्लैटेंड फॉर्म से। ठीक है, तो इसे नोट करो फटाफट, फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट, अब ये जो साइक्लोअल्केन है इसके भी कुछ और, और यहां पर पॉइंट्स है। तो देखिए, साइक्लोहेक्सेन 3 कार्बन एटम्स, साइक्लोहेक्सेन में क्या है, जो 3 कार्बन एटम्स है puckered up and 3 carbon atoms are puckered down. ये क्या कह रहे हैं, देखो चेयर फॉर्म बना लो भाई पहले तो, ये देखो भाई कुछ इस तरीके से। ये कह रहे हैं कि 3 कार्बन यहां पे ऊपर है, अगर आप एक प्लेन बना दें यहां से तो 3 कार्बन्स कहां हैं, ऊपर, ऊपर है, ऊपर, ऊपर मतलब क्या, देखो ऊपर वाले मैं यहां पे बना लेता हूं रेड से, ये 1, ये 2 और ये 3, ये क्या है, अप, ऊपर है in the air, and 3 carbon atoms puckered down. बाकी के 3 जो है ये कहां हैं, ये नीचे की तरफ दिख रहे हैं, 1 2 और 3, ये है नीचे डाउन। क्लियर है, ये नीचे है, ये ऊपर है, ठीक है। These carbon atoms are called as up carbons and down carbons, आप ऐसे कह सकते हैं। Each carbon in cyclohexane has two different kind of valencies. हर एक कार्बन की दो अलग-अलग टाइप की वैलेंसीज होती है। Axial valencies are located above and below the ring along a perpendicular axis, and the equatorial valencies are located in the plane of the ring, यानी कि around the equator, that is they point outward from the ring, यानी कि बाहर की तरफ रिंग के जा रहे होंगे। ठीक है, अब ये क्या कह रहे हैं कि एक हाइड्रोजन हमारे पास में यहां पर इक्वेटोरियल पे है और एक यहां पर एक्सियल पे है। तो एक्सियल पे कौन सा है, ये रहा, ये है एक्सियल, और एक कहां है हाइड्रोजन, ये है इक्वेटोरियल।
ठीक है, तो इस तरीके से दोनों हाइड्रोजन्स होते हैं हर एक कार्बन को, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी। क्लियर बात है, ये चीज आपने ध्यान रखनी है। तो फटाफट इसे नोट कर लो, उसके बाद हम बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट यहां पे आता है रिंग फ्लिपिंग। रिंग फ्लिपिंग मतलब क्या होता है? आपने फ्लिपिंग किया है? आपने फ्लिप मारा है कभी? ऐसे मतलब इंसान सामने होता है फिर ऐसे उल्टा होके सीधा वापस खड़ा हो जाता है ना, उसको फ्लिप मारना कहते हैं। तो क्या रिंग भी ऐसे फ्लिप होती है? जी हाँ, रिंग भी ऐसे फ्लिप होती है। कैसे देखिए, like acyclic alkane, cycloalkane does not remain in a single conformation. जैसे कि असाइक्लिक अल्केन्स होते हैं वो अलग-अलग कंफर्मेशन में मौजूद होते हैं, वैसे ही साइक्लिक अल्केन्स भी अलग-अलग कंफर्मेशन में मौजूद होते हैं। The bond twist and bend resulting in new arrangement, but movement is more restricted. क्योंकि अब रिंग में है तो मूवमेंट थोड़ा सा रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है, right. One important conformational change involve ring flipping, which can be viewed as two step process. जी हाँ, दो स्टेप प्रोसेस है। सबसे पहला देखो भाई, ये हमारे पास में है एक चेयर फॉर्म, ठीक है, इसे मैंने कर दिया फ्लिप। फ्लिप करते वक्त यहां का जो ये हिस्सा है इसे पकड़ के यदि मैं ऐसे मोड़ दूं तो ये किस तरीके से बनेगा, ये एक बोट के जैसे बन जाएगा। कैसा बन जाएगा? कुछ इस तरीके से। देखो ये क्या है, ये है चेयर, फर्स्ट चेयर, ठीक है। ये क्या है, ये है बोट, बोट कंफर्मेशन भी हम लोग इसे कहते हैं, ठीक है। उसके बाद में अब ये वाला तो फ्लिप हो गया, ये वाला ऐसे पकड़ के मैं यदि नीचे कर दूं तो अब हमारे पास में जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके से नजर आएगा। देखो भाई, ये है हमारी सेकंड चेयर। ये क्या है, ये है सेकंड चेयर। पहले हमारे पास में चेयर फॉर्म था, फिर हमने वहां पर कुछ चेंजेस की, कुछ मूवमेंट की, कुछ रोटेशन किया, कुछ फ्लिपिंग किया, तो यहां पर सेकंड फॉर्म जो है बोट फॉर्म हम इसे कहते हैं। बोट यहां पे लिख दिया मैंने, नाम की तरह दिख रहा है, राइट। उसके बाद में फिर से ये रोटेट होता है और नेक्स्ट हमारे पास में एक और चेयर बन जाती है। अच्छा, ये थोड़ा सा सेम यदि नहीं लग रहे हैं तो एक और मैं आपके लिए बना दूं, क्लियर है। तो कुछ इस तरीके से ये फ्लिप हो गया। पहले जो हिस्सा नीचे था, अच्छा मैं आपको ये डिनोट करके बताता हूं भाई रेड में, देखो ये वाला कार्बन यहां था पहले, ठीक है, उसके बाद कहां हो गया, यहां हो गया, उसके बाद कहां है, यहीं है। नेक्स्ट एक और कार्बन, ये वाला कार्बन कहां था पहले, पहले यहां था, उसके बाद वहीं था फ्लिप होते वक्त, उसके बाद मोड़ दिया गया और अब वो यहां आ चुका है। आप देख सकते हैं इन्वर्ट हो चुकी है पोजीशन। ये चेयर और वो चेयर दोनों उल्टी है, इसे मैं ऐसे करके घुमा दूं तो इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। तो इसे कहते हैं फ्लिपिंग। क्या हुआ यहां पे, ऐसे गोल घूम के यहां पर यह स्ट्रक्चर बन चुका है, इसे फ्लिपिंग कहते हैं, इसे हम लोग रिंग फ्लिपिंग कहते हैं। एक बार फटाफट इसे नोट करिए, उसके बाद बढ़ते हैं आगे।
ठीक है, फिर आइए थोड़ा सा जानते हैं इसके आगे का और पार्ट। यहां पर a down carbon flips up, ये कह रहे हैं कि अगर कोई कार्बन जो डाउन है, जब हम फ्लिपिंग करते हैं जो नीचे वाला कार्बन है ये ऊपर आ जाएगा, सीधी सी बात है, फ्लिप कर रहे हैं। This forms a new conformation of cyclohexane called a boat. जब एक डाउन वाला कार्बन, यानी ये नीचे था कार्बन बोलो, ठीक है, अब ये क्या हुआ, ये फ्लिप हो गया ऊपर की तरफ, तो ये फ्लिप हो गया ऊपर की तरफ। जैसे ये ऊपर की तरफ फ्लिप हो गया, अब आप यहां पर एक नया कंफर्मेशन देखेंगे जिसे हम कहते हैं एक बोट कंफर्मेशन। क्या कहते हैं? एक बोट कंफर्मेशन कहते हैं, ठीक है। अब The boat form has two carbons oriented above a plane containing the other four carbons. ये कह रहे हैं कि जो आपका ये बोट फॉर्म है, एक प्लेन अगर हम लोग यहां पर रख दें तो यहां पे चार कार्बन आप देखेंगे ऊपर है, एक दो तीन चार, ठीक है। क्या कह रहे हैं लोग? ये कह रहे हैं the boat form has two carbons oriented above a plane, right, oriented above a plane. Plane कहां है भाई? देखो यहां पर यदि मैं एक इमेजिनरी प्लेन बना दूं, देखो ये प्लेन बना रहा हूं, राइट, ये प्लेन है, तो अब ये, ये जो बॉन्ड है और ये जो बॉन्ड है दोनों एक ही लाइन में है। नजर आपको आ रहा है ऐसा कि ये अलग है, लेकिन दोनों एक ही लाइन में है, एक प्लेन में है। और जो दूसरे दो कार्बन्स हैं, जैसे कि एक ब्लू वाला और रेड वाला, ये जो दोनों कार्बन्स हैं ये अबव the plane है, यही ये लोग कह रहे हैं, ठीक है। अब देखो, The boat form has two carbons oriented above a plane containing the other four carbons. Plane में चार कार्बन्स हैं और जो दो कार्बन हैं ये above the plane है। क्लियर बात है? The boat form can flip into two possible ways. अब ये जो बोट फॉर्म है ये दो अलग-अलग पॉसिबल वेज में फ्लिप कर सकता है। The original carbon labeled with an open circle can flip down, reforming the initial conformation, or the second up carbon can flip down. ये कह रहे हैं कि अब आपके पास क्योंकि बोट कंफर्मेशन आ चुका है, ये बोट कंफर्मेशन दो अलग-अलग तरीके से कंफर्मेशन दे सकता है। कैसे? या तो वो इस तरफ जाएगा या फिर वो इस तरफ जाएगा। अगर वो इस तरफ आता है तो उसे ये रेड वाले कार्बन को नीचे ले जाना पड़ेगा इस तरीके से, और अगर वो इस तरफ जाता है तो इसे ब्लू वाले कार्बन को नीचे ले जाना पड़ेगा, नीचे फ्लिप करना पड़ेगा इस तरीके से। क्लियर बात है? समझ में आ रहा है एकदम बढ़िया से? Very nice. This forms a second chair conformation. अब, अब हुआ क्या, अगर ये ब्लू वाला कार्बन नीचे चले जाए तो ये एक, एक और अलग चेयर बन गया है, एक नेक्स्ट चेयर, राइट, यही ये लोग कह रहे हैं। This forms a second chair conformation. Cyclohexane exists as two different chairs. दो अलग-अलग चेयर्स के फॉर्म में कोई भी साइक्लोहेक्सेन होगा वो दो अलग-अलग चेयर के फॉर्म में होगा, ठीक है। ये कंटिन्यूअसली ऐसे इक्विलिब्रियम में होता है, फ्लिप करते रहता है। क्लियर बात है?
Cyclohexane exists as two different chair conformation of equal stability, और ये इक्वल स्टेबिलिटी के होते हैं which rapidly interconvert at room temperature. जैसे कि मैंने आपको बताया ये इक्वल स्टेबिलिटी के होते हैं और रूम टेम्परेचर पे तुरंत में, तुरंत में आपस में एक दूसरे को इंटरकन्वर्ट करते रहते हैं, ठीक है, okay. Axial and equatorial hydrogen atoms are interconverted during a ring flip. ये जो एक्सियल और इक्वेटोरियल बॉन्ड्स होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले, जै-, जैसे कि ये देखो कहां बताया था, ये रहा, देखो ये जो हाइड्रोजन है जो मैं अभी रेड में मार्क कर रहा हूं, ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे एक्सियल है, ये एक्सियल है, ठीक है। अच्छा यहां पे एक चीज करेक्ट कर लो भाई, ये एक्सियल है और ये इक्वेटोरियल है, ठीक है। तो एक्सियल वाले सारे के सारे मैं रेड से मार्क कर रहा हूं, ये एक्सियल है भाई, ये एक्सियल है, ये एक्सियल है और ये एक्सियल है, और कहां गया, एक और होना चाहिए था, ये रहा, ये एक्सियल है, ठीक है। 1 2 3 4 5 6, यहां पे 6 हाइड्रोजन एक्सियल और 6 हाइड्रोजन हमारे इक्वेटोरियल पोजीशंस में होंगे। क्लियर बात है, ठीक है। देखो axial and equatorial hydrogen atoms are interconverted during a ring flip. अब जब रिंग फ्लिप होती है तो जो पहले एक्सियल था वो इक्वेटोरियल हो जाएगा और जो पहले इक्वेटोरियल था वो एक्सियल हो जाएगा अकॉर्डिंगली, ठीक है। Axial hydrogen atoms become equatorial hydrogen atoms and equatorial hydrogen atoms become axial hydrogen atoms. क्या बात साफ है। अगर एकदम बढ़िया तरीके से आपके खोपड़िया में ये चीज घुस चुकी है तो एक बार फटाफट इसे नोट कर लो, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है the boat conformation is destabilised by torsional strain. अब ये जो बोट कंफर्मेशन होता है ये स्टेबल क्यों नहीं होता, क्यों ऐसा होता है कि भैया रिंग आती है फिर बीच में बोट आता है और फिर वापस से रिंग यहां पर चेयर आ जाता है, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है भाई, चेयर कंफर्मेशन ही स्टेबल है, ये क्यों नहीं? तो इसके पीछे रीजन है। यहां पर एक बढ़िया सी टर्म है जिसका नाम है फ्लैग पोल। जी हाँ, चलिए उसके बारे में पढ़ते हैं। The boat conformation is destabilized by the torsional strain because the hydrogen on the four carbon atoms in the plane are eclipsed. Additionally, there, अच्छा there आना चाहिए यहाँ पे E R E, ठीक है। There is steric strain because two hydrogen at either end, दोनों तरफ से, दोनों साइड से of the boat have the flagpole hydrogen and are forced to close each other, ठीक है। मतलब फोर्स हो जाते हैं एक दूसरे के पास आने के लिए। क्यों? क्योंकि भाई बोट का स्ट्रक्चर ही कुछ इस तरीके से हो जाता है। देखो कैसे, कैसे होता है बोट का स्ट्रक्चर इस तरीके से। अच्छा बढ़िया सी इमेज बनाते हैं पहले, ये हमारी बन गई ऊपर वाला, उसके बाद ये थोड़ा सा बड़ा वाला, क्लियर है। उसके बाद ये उसके बाद ये, ठीक है, एक साइड बन गई। ये नेक्स्ट कार्बन बना रहे हैं हम लोग और कुछ इस तरीके से ये होगा, ठीक है। अब यहां पे होंगे हमारे हाइड्रोजन्स। देखो भाई, इस तरफ एक हाइड्रोजन है और इस तरफ एक हाइड्रोजन है, दूसरा हाइड्रोजन यहां है और एक हाइड्रोजन यहां है। क्लियर बात है? ओके, बाकी हाइड्रोजन तो है वो तो आपस में एक दूसरे को इक्लिप्स हो रहे हैं, इसी वजह से अनस्टेबिलिटी वहां पे हो रही है। इसके अलावा एक बड़ा रीजन अनस्टेबिलिटी का है यहां पर ये हाइड्रोजन एटम्स। कौन से भाई? ये जो रेड में मैं हाइड्रोजन यहां पे बना रहा हूं, ये दोनों हाइड्रोजन्स, ये दोनों हाइड्रोजन जो होते हैं इन्हें हम क्या कहते हैं? इन्हें हम कहते हैं फ्लैग पोल हाइड्रोजन। क्या कहते हैं? फ्लैग पोल हाइड्रोजन हम इन्हें कहते हैं। क्लियर बात है? अब होता क्या है, ये दोनों हाइड्रोजन इस बोट स्ट्रक्चर की वजह से अपने आप इतने पास आ जाते हैं कि वहां पे स्टेरिक हिंडरेंस थोड़ा उनके बीच में होने लगता है। क्या होता है? इन दोनों के बीच में स्टेरिक हिंडरेंस होने लगता है। देखो भाई कुछ इस तरीके से स्टेरिक हिंडरेंस यहां पे होता है और इस कारण ये वाला जो कंफर्मेशन है, बोट कंफर्मेशन, ये स्टेबल नहीं होता, इसलिए तुरंत ये एक दूसरे चेयर में कन्वर्ट हो जाता है। एक चेयर से आया और दूसरे चेयर में चला गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपका होता है बोट कंफर्मेशन। और बोट कंफर्मेशन में फ्लैग पोल हाइड्रोजन क्या होते हैं वो ये है। और इसमें अनस्टेबिलिटी क्यों होती है? क्योंकि ये हाइड्रोजन आपस में एक दूसरे के साथ स्टेरिक हिंडरेंस क्रिएट करते हैं और इस वजह से ये जो बोट कंफर्मेशन है ये स्टेबलाइज नहीं होता। इसके अलावा एक और रीजन है, जैसे कि आपको पहले ही मैंने बताया कि टॉर्शनल स्ट्रेन जो कि होता है इक्लिप्स्ड फॉर्म की वजह से, राइट, वो भी एक रीजन है। और दूसरा रीजन है यहां पे ये फ्लैग पोल हाइड्रोजन। तो फटाफट इस डायग्राम को बनाओ, इसे नाम दो, फ्लैग पोल हाइड्रोजन कौन सा है, क्या इसमें होता है, स्टेरिक हिंडरेंस होता है, तो वो भी लिखो। चलो मैं लिख देता हूं क्या होता है भाई यहां पे फ्लैग पोल हाइड्रोजन होते हैं, फ्लैग पोल हाइड्रोजन होते हैं और ये क्या करते हैं, ये स्टेरिक हिंडरेंस क्रिएट करते हैं। क्या करते हैं? स्टेरिक हिंडरेंस क्रिएट करते हैं। Flag pole hydrogen steric hindrance create करते हैं और इसी वजह से जो बोट कंफर्मेशन है, बोट is unstable, और इसी कारण बोट जो कंफर्मेशन है ये अनस्टेबल हो जाता है। इसी के अलावा और कोई रीजन है क्या? जी हां बिल्कुल, और रीजन भी है। क्या रीजन है? यहां पे होता है टॉर्शनल स्ट्रेन। अच्छा, किससे होता है? Because of hydrogens. कौन से हाइड्रोजन्स? इक्लिप्स, इक्लिप्स्ड हाइड्रोजन होते हैं। इसका है टॉर्शनल स्ट्रेन, और इस टॉर्शनल स्ट्रेन की वजह से क्या हो जाता है, ये जो बोट फॉर्म है अनस्टेबल हो जाता है, अनस्टेबल हो जाता है। क्लियर बात है? तो यहाँ पर मैंने आपको दोनों रीजंस भी लिख दिए हैं और इस वजह से जो बोट फॉर्म है ये अनस्टेबल होता है। मैंने बताया था, बढ़िया एकदम है ना, इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा मजा आता है, थोड़ा सा विजुअलाइज होने लगता है। तो I hope आपको ये विजुअलाइज हो चुका होगा और अगर हो गया है तो फटाफट से इसे नोट कर लो, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। अब जो मैं आपको बताने वाला हूं एकदम बढ़िया और एकदम इंटरेस्टिंग चीज है। देखो क्या, सबसे पहले तो मैं यहां पर दो चेयर कंफर्मेशंस बना ले रहा हूं, चेयर फॉर्म्स, ठीक है। ये एक हो गया हमारा और नेक्स्ट हम यहां पे बना देते हैं भाई, ये हो गया हमारा फ्लिप, ठीक है। अब देखो दोनों के अंदर, अच्छा ये छोटा बन गया तो बड़ा बना देते हैं, ठीक है। ये दोनों आपस में इक्विलिब्रियम में है, कभी ये फॉर्म में होता है तो कभी वो फॉर्म में होता है, कभी ये फॉर्म में होता है तो कभी ये फॉर्म में होता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो हमारे पास में यहां पे ग्रुप्स अटैच्ड होते हैं इस रिंग को, वो ज्यादातर इक्विटोरियल पोजीशन में रहना पसंद करते हैं। क्यों ऐसा क्यों है? इक्विटोरियल पोजीशन में रहना इसीलिए पसंद करते हैं क्योंकि यहां पे एक तरीके का हिंडरेंस होता है जब वो एक एक्सियल पोजीशन में होता है तब। क्या कहना चाहता हूं मैं? मैं कहना चाहता हूं कि यदि मेरे पास एक C H three axial position में है, सी एच थ्री, ठीक है, और यहां पर भी तो हाइड्रोजन्स होंगे, बोलो जी हां बिल्कुल होंगे। तो ये हाइड्रोजन्स क्या करते हैं, इस कार्बन को हिंडरेंस प्रोवाइड करते हैं, मतलब इसे हम कहते हैं वन थ्री डाई एक्सियल, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर एक नहीं दो डाई एक्सियल इंटरैक्शंस हो रहे हैं और ये इंटरैक्शन मोस्टली इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को अनस्टेबल करने में रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्या होता है, इस हाइड्रोजन से ये और इस हाइड्रोजन से ये, दोनों हाइड्रोजन आपस में मिलकर इसे स्टेरिक हिंड्रेंस दे रहे हैं और इस वजह से ये अनस्टेबल हो रहा है। तो अब ये अनस्टेबल होने की वजह से जाहिर सी बात है, इंसान जैसे अगर अनस्टेबल होता है तो वो चाहता है, कोशिश करता है कि वो कहीं ना कहीं से स्टेबल हो जाए। तो ऐसे ही केमिस्ट्री में भी होता है। तो ये स्ट्रक्चर क्या करता है, ये स्ट्रक्चर स्टेबल होने की कोशिश करता है और इसी वजह से ये अपने सी एच थ्री को एक्सियल नहीं इक्वेटोरियल प्लेस कर देता है। मतलब यदि कोई भी बल्कि ग्रुप आपके पास है तो वो हमेशा हमेशा के लिए कहां पे होगा, वो हमेशा हमेशा के लिए इक्वेटोरियल पोजीशन में होगा, क्योंकि वहां पर वन थ्री डाई एक्सियल। अच्छा वन थ्री क्यों कह रहे हैं भाई, वन थ्री क्यों कह रहे हैं? ये देखो, ये वन ये टू और ये थ्री। अगर ये वन है तो ये टू होगा और ये थ्री। तो तीसरे कार्बन का, पहले कार्बन और तीसरे कार्बन पे जो सब्स्टिट्यूएंट्स अटैच्ड हैं ये आपस में एक्सियली इंटरैक्शंस कर रहे हैं, एक्सियल बॉन्ड्स ये लोग, ठीक है। तो एक्सियल इंटरैक्शंस हो रहे हैं और वन थ्री कार्बन के अटैच्ड सब्स्टिट्यूएंट्स के साथ हो रहा है, इसीलिए उसे क्या कहा जाता है, one three diaxial interaction, one three diaxial interaction कहा जाता है। बोलो क्या बात समझ में आ गई? अब अगर इस पर्टिकुलर रिंग को मैंने फ्लिप कर दिया, जैसे ही मैंने फ्लिप कर दिया तो यहां पर जो हमारा ये सी एच थ्री जो इक्वेटोरियल में था वो अब कहां चले जाएगा, वो एक्सियल चला जाएगा। यस और नो? फ्लिप करने के बाद मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको बताया था कि यदि हम किसी पर्टिकुलर एक चेयर फॉर्म को फ्लिप करते हैं तो जो पहले एक्सियल होते थे वो बाद में इक्वेटोरियल हो जाएंगे, और जो पहले इक्वेटोरियल होते थे वो बाद में क्या हो जाएंगे, एक्सियल में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ये क्या हो गया, ये यहां पर एक्सियल में कन्वर्ट हो गया, ये है एक्सियल, और ये क्या है, ये है इक्वेटोरियल। अब क्योंकि ये एक्सियल हो चुका है तो जाहिर सी बात है यहां पे एक हाइड्रोजन होगा ही होगा और यहां पर भी एक हाइड्रोजन होगा ही होगा। तो इन हाइड्रोजन्स के साथ ये पर्टिकुलर सी एच थ्री क्या करता है, स्टेरिक हिंडरेंस क्रिएट करता है, और इसे हम लोग फिर से वही कहेंगे कि ये है वन थ्री डायएक्सियल इंटरैक्शन, ये है वन थ्री डायएक्सियल इंटरैक्शन, और इसके कारण होती है वहां पे जबरदस्त तरीके से स्टेरिक हिंडरेंस। और इसी वजह से अगर हम बात करें ये कंफर्मेशन की, ये पैटर्न की, तो ये हमें मात्र पांच परसेंट मिलता है, ये सिर्फ हमें फाइव परसेंट अवेलेबल है। और अगर इसकी बात करें जिसमें आपका C H three equatorial position पे प्लेस्ड है, तो ये यहां पर नाइंटी फाइव परसेंट पाया जाता है, मतलब स्टेबल कंफर्मेशन पाया जाता है। ठीक है, अभी अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले क्या बताया था कि ये जो चेयर है ये आपस में अपने आप इंटर कन्वर्ट होते रहते हैं, फ्लिप होते रहते हैं। तो जब ये फ्लिप होते रहते हैं तो जाहिर सी बात है इस फॉर्म से ये इस फॉर्म में भी जा रहा होगा। जब ये इस फॉर्म से इस फॉर्म में जा रहा है तो यहां पर वो अनस्टेबल हो जा रहा है। तो अगर ये अनस्टेबल यहां पे हो रहा है तो वो तुरंत वापस स्टेबल होने की कोशिश करेगा, यस और नो? बिल्कुल करेगा। तो स्टेबल होने की जब वो कोशिश करेगा तो यहां पे स्टेबिलिटी उसे कहां मिलेगी, मात्र जब उसका वो बॉन्ड, उसका वो सब्स्टिट्यूएंट इक्वेटोरियल पोजीशन में है तब। इसीलिए ज्यादातर टाइम ये हमें इस पर्टिकुलर फॉर्म में नजर आएगा और ना कि इस पर्टिकुलर फॉर्म में। चलिए यहां पे मैं लिख भी देता हूं कि स्टेबल फॉर्म कौन सा है, ये क्या है, दिस इज अनस्टेबल, ये है इसका अनस्टेबल फॉर्म। ठीक है, और अगर हम बात करें इस फॉर्म की तो ये है इसका स्टेबल फॉर्म, यहां पे लिख दूं भाई, ठीक है, stable form. ये दोनों चीज आपको ध्यान रखनी है। रीजन इसके पीछे वन थ्री डायक्सियल इंटरैक्शन है। एक बार फिर मैं आपको वन थ्री डायक्सियल इंटरैक्शन बताऊंगा, डरने वाली कोई बात नहीं है, लेकिन उसके पहले ये पढ़ लेते हैं। The equatorial position is more stabilised than stabilised D होना चाहिए भैया, इनकी इंग्लिश तो माशाल्लाह है, देन एक्सियल पोजीशन, ठीक है, ये भी यही कह रहे हैं। So larger substituents are more stable in the equatorial position. जो बल्कि ग्रुप्स होते हैं, बड़े ग्रुप्स होते हैं, वो नो डाउट इक्वेटोरियल पोजीशन में ज्यादा स्टेबल होंगे। क्या बात समझ में आ रही है? ये देखिए, ये इक्वेटोरियल पोजीशन ज्यादा स्टेबल है, ठीक है। तो एक चीज आपको यहां पे ध्यान रखनी है, लार्जर सब्स्टिट्यूएंट जो हमारे होंगे वो कहां पे ज्यादा स्टेबल होंगे, are more stable in equatorial position. ये चीज आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। अगर एकदम बढ़िया से आपके खोपड़िया में चीज घुस चुकी है तो फटाफट से नोट करिए, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। आपको पता है इस दुनिया में दो तरीकों के इंसान होते हैं। मैं खुद ऐसे इंसानों से मिला हूं। एक इंसान होता है जो पहले सोचता है, समझता है, तैयारी करता है और उसके बाद डिसाइड करता है कि हां मुझे ये करना है। और दूसरा इंसान है कि भैया पहले वो डिसाइड कर लेता है, उसके बाद में वो उसके ऊपर सोचता है, फिर उसको समझने की कोशिश करता है, फिर समझ में आता है उसको कि भैया जो मैंने किया है वो गलत है। तो ये चीज आपको जीवन में कभी नहीं करनी है। आपको हमेशा कोई चीज के तरफ जाना है, कोई एक गोल की तरफ बढ़ना है, तो आपको उसके पहले तैयारी करनी होगी और ये तैयारी आसान नहीं होती। अगर इस तैयारी के दौरान आप अगर डर जाते हैं तो आप वहां अपने गोल के ओर नहीं बढ़ पाएंगे, उससे धीरे-धीरे दूर होते जाएंगे। बिल्कुल ऐसा नहीं करना है कि कभी भी कोई चीज करने की इच्छा है, कुछ चीज खरीदने की इच्छा है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मुझे कभी आईफोन लेना है, राइट, तो मैं ये नहीं करूंगा कि भैया पहले आईफोन लेके खरीद लेता हूं और उसके बाद में उसके पैसे कैसे भरने हैं ये सोचूंगा। क्या ये बात सही है? नहीं, एकदम गलत है। क्या पता जीवन में क्या हो जाए आगे जाने के बाद, मेरे पास उसके लिए पैसे हो या ना हो, मैं कैसे भरूंगा वो पैसे। आपको यह करना है कि आपको पहले पैसे जमा करने हैं कोई भी चीज के लिए और उसके बाद जाकर आईफोन खरीदिए। कई लोग ऐसा करते हैं कि भैया पहले खरीद लेते हैं, उसके बाद में पश्चाताप करते रहते हैं कि मैंने क्यों खरीदा, क्या जरूरत थी। इसीलिए कभी भी पहले चीजों को सोचिए, समझिए और उसके बाद उस पर एक्शन लीजिए, उसके बाद उसे मुकम्मल करने की कोशिश करिए। तो अगर ये चीज आपके दिमाग में बढ़िया से घुस गई है तो आइए बढ़ते हैं आगे। इसके आगे अब हमें पढ़ना है geometrical isomerism in di substituted cyclohexane. ये क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि आपको बताना है कि किस तरीके से ज्योमेट्रिकल Isomerism होता है जब आप डाई सब्स्टिट्यूटेड साइक्लोहेक्सेन में होते हैं। ठीक है, एक एक करके पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग है ये भी। A cis isomer has two substituents on the same side. ये क्या कह रहे हैं? एक आपके पास सिस आइसोमर है। सिस मतलब जो सब्स्टिट्यूएंट्स हैं वो दोनों के दोनों सेम साइड में मौजूद होंगे, तो हम उसे क्या कहते हैं? सिस, राइट। तो cis isomer has two substituents on the same side. Clear बात है?
Either both are on the upper side या फिर both are on the down side, down bond. जो नीचे के बॉन्ड्स हैं वो होंगे या तो वो ऊपर के बॉन्ड्स हैं, यही तो है, ठीक है। साइक्लोहेक्सेन में चेयर फॉर्म में वही तो होगा, या तो वो ऊपर होंगे या तो वो नीचे होंगे, तभी हम उसे क्या कहते हैं, सिस आइसोमर कहते हैं, right. A trans isomer has two substituents on opposite side, right. Trans में उल्टा होता है, राइट, तो एक ऊपर एक नीचे, सिस में दोनों ऊपर या फिर दोनों नीचे, ट्रांस में एक ऊपर होगा और नो डाउट जो दूसरा होगा वो नीचे होगा। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, okay. Whether substituents are axial or equatorial depends on the relative location of the two substituents. ये कह रहे हैं कि आपके जो सब्स्टिट्यूएंट्स है ये एक्सियली होंगे या फिर इक्वेटोरियली प्लेस्ड होंगे, ये डिपेंड करता है आपके सब्स्टिट्यूएंट के ऊपर। अगर आपका सब्स्टिट्यूएंट बेहद ज्यादा बल्कि है तो वो नो डाउट इक्वेटोरियल पोजीशन में ही रहेगा, वहां पर स्टेबल रहेगा। अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, राइट। चलिए ठीक है, तो अब ये बात कर रहे हैं कि अगर आपके सब्स्टिट्यूएंट्स हैं, whether substituents are axial or equatorial depends on the relative location of the two substituents. ये दो सब्स्टिट्यूएंट्स कहां पर है, अगर ये काफी पास में है तो अलग होगा, काफी दूर है तो अलग होगी इनके अरेंजमेंट, मतलब वन टू पे है या वन थ्री पे है या वन फोर पे है, ठीक है। अब एक बार फटाफट इसे नोट करो, इसके बाद में एक बढ़िया सा टेबल आपके सामने ला रहा हूं और एकदम मस्त इत्मीनान से वो पढ़ना मेरे साथ, क्योंकि बहुत ज्यादा, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट वो टेबल है, तो इसके फटाफट नोट करिए, उसके बाद पढ़ते हैं वो टेबल। तो ये है वो बेहतरीन सा टेबल और बहुत इंपॉर्टेंट टेबल जिसमें कि आपको पता चलता है कि भैया कहां सिस और ट्रांस है और कहां पे एक्सियल इक्वेटोरियल है, कहां पे एक्सियल एक्सियल है, ये आपको पता चलता है। तो ध्यान देना है, पोजीशंस जो मैंने आपको बताई थी one two and one four one three, right. तो वन टू और वन फोर के लिए सेम मामला है, लेकिन जब वन थ्री होता है तो मामला बदल जाता है। क्या बदल जाता है? देखिए, जब वन टू और वन फोर की हम बात करते हैं तो यहां पे सिस में हमेशा हमेशा आपको एक एक्सियल और एक इक्वेटोरियल मिलेगा, ठीक है। मैं क्या कह रहा हूं, सिस में आपको एक एक्सियल और एक इक्वेटोरियल मिलेगा, वन टू वन फोर इसके केस में बात कर रहा हूं, ठीक है। और ट्रांस में axial axial and equatorial equatorial, one two and one four में सिस में एक एक्सियल इक्वेटोरियल और ट्रांस में आपको एक्सियल एक्सियल या फिर इक्वेटोरियल इक्वेटोरियल। क्लियर बात है। लेकिन जब हम वन थ्री की बात करते हैं तो सिस में यहां पे एक्सियल उल्टा हो गया, देखो यहां का यहां चले गया, यहां का यहां चले गया, एक्सियल एक्सियल होगा या फिर इक्वेटोरियल इक्वेटोरियल होगा। और अगर हम लोग बात करें ट्रांस की तो ट्रांस में वन थ्री में एक्सियल इक्वेटोरियल या फिर इक्वेटोरियल एक्सियल होगा। तो आपको अगर ये चीज याद करनी है तो याद कैसे करेंगे, एकदम आसान है, एक याद करो दूसरा अपने आप ही आ जाएगा, भाई उल्टा करना है, दैट्स इट। क्लियर बात है। देखो वन टू एंड वन फोर क्या है, अगर ये वन है तो ये टू है भाई, है ना। तो देखिए अगर हम लोग सिस की बात करें, सिस में हम लोग क्या कहते हैं कि दोनों चीजें या तो ऊपर रहेगी या फिर नीचे, ठीक है। तो देखो सिस वन टू की बात कर रहे हैं, वन टू, वन टू अगर सिस में है, देखो भाई up up, axial equatorial, axial equatorial, दोनों अप है, सिस है, क्लियर बात है। वन फोर की बात करते हैं, one two three four, one four की बात करते हैं तो यहां पे अप और ये अप, एक एक्सियल है एक इक्वेटोरियल है, राइट। एक्सियल इक्वेटोरियल का कॉम्बो यहां पे रहेगा, ओके। अब ट्रांस की बात करते हैं, वन टू में ट्रांस की बात करें, वन टू में ट्रांस की बात करें तो एक अप होगा और एक डाउन होगा, और एक्सियल एक अप और एक डाउन, और दोनों देखिए एक्सियल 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 या फिर इक्वेटोरियल इक्वेटोरियल होंगे, या फिर ये डाउन या फिर ये यहां पर, सॉरी डाउन और अप, ट्रांस है ना, ठीक है। और उसी तरीके से आप उसका उल्टा कर देंगे तो आपको ये मिल जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही में बहुत ज्यादा इजी है, राइट। तो फटाफट से इस टेबल को पचा लो, अपने अंदर डाल लो, उसकी आ, मतलब उसका ग्रेवी बना के, उसका जूस बना के उसे गटक जाओ। और एकदम इंपॉर्टेंट टेबल है ये, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टेबल है यार। मैं, मैं, मैं बोल ही नहीं पा रहा हूं, मैं बता नहीं पा रहा हूं आपको कि कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हल्के में नहीं लेना इसको, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये टेबल, मजाक नहीं कर रहा हूं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, इसे ध्यान रखिए, इसे बनाकर देखिए, टेबल लिखिए, ऊपर का ये जो चेयर फॉर्म है ये लिखिए, अप क्या है डाउन क्या है, कौन कहां है, सब पता करिए, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। अब एक कंपाउंड होता है वन फोर डाइमिथाइल साइक्लोहेक्सेन, ये दो फॉर्म में होता है, कैसे देखो, ये इसका एक फॉर्म और यहां पे हम लोग बनाते हैं इसका दूसरा फॉर्म, यह है इसका दूसरा वाला। अच्छा, ये दोनों आपस में इंटरकन्वर्टेबल होते हैं, ठीक है। तो होता क्या है, अगर मैं यहां पर C H three equatorial position है और यहां पर भी C H three equatorial position है, और अब मैं इसे फ्लिप कर दूं, इसे साइड में बना देते थोड़ा। अब अगर मैं इन दोनों को फ्लिप कर दूं, इस पूरे पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को मैं फ्लिप कर दूं, तो किस तरीके से मिलेगा मुझे एक नया स्ट्रक्चर, ध्यान से देखना है। यहां पर दोनों के दोनों इक्वेटोरियल में थे और जैसे ही ये फ्लिप हो जाएंगे दोनों के दोनों कहां आ जाएंगे, एक्सियल पोजीशन में आ जाएंगे। अब एक्सियल पोजीशन में आने के बाद यहां पे होगा क्या, यहां पे आएगा वन थ्री डाई एक्सियल इंटरैक्शंस। मतलब देखो यहां पर ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन के बीच यहां पर होगा वन थ्री डाई एक्सियल इंटरैक्शन, बोलो यस और नो, ठीक है। अब इसके बाद में इसके अलावा और भी कोई हाइड्रोजन है क्या जो कुछ ऐसा ही करने वाले हैं? जी हाँ, बिल्कुल करने वाले हैं। तो कहां है वो हाइड्रोजन, ये देखिए ये एक हाइड्रोजन और ये दूसरा हाइड्रोजन, ये करेंगे वन थ्री डाई एक्सियल इंटरैक्शन इस सी एच थ्री के साथ, ठीक है। तो यहां पर ढेर सारा, यहां पर वन थ्री डायएक्सियल इंटरैक्शन है, मतलब कि ढेर सारा स्टेरिक हिंडरेंस है, और इस ढेर सारे स्टेरिक हिंडरेंस की वजह से ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये अनस्टेबल हो जाता है, इसे हम कहेंगे अनस्टेबल। रीजन क्या है? One three diaxial interaction, one three diaxial interaction की वजह से ये हो जाता है अनस्टेबल। क्लियर है? और यहां पे है क्या वन थ्री डायएक्सियल इंटरैक्शन? नहीं, ये दोनों चाहे कितने भी बल्कि ग्रुप्स हो, ये इस पोजीशन में एकदम स्टेबल रहेंगे, ये रहेंगे स्टेबल। क्या लिखा है इन्होंने? Trans one four dimethyl cyclohexane has two different structures, दो अलग-अलग इनके स्ट्रक्चर्स होते हैं। These structures have different stabilities, इन दोनों की स्टेबिलिटीज भी अलग-अलग होती है, एक अनस्टेबल है, एक ज्यादा स्टेबल है। Because one has both methyl substituents in the equatorial positions and the other has both methyl groups in the axial position, मतलब दूसरे के दोनों मिथाइल ग्रुप यहां पे कहां है? एक्सियल पोजीशन में है। तो इससे क्या हो रहा है, एक हमारा यहां पे अनस्टेबल हो रहा है because of one three diaxial interactions, और एक हमारा यहां पर स्टेबल हो जा रहा है, क्यों? Because they are situated in the equatorial positions. तो बात यहां पे साफ है, यहां पर जो हमारे पास में one four trans one four dimethyl cyclohexane present है, ये ज्यादा स्टेबल कब होगा? जब इक्वेटोरियल पोजीशन पे यहां पर दोनों के दोनों मिथाइल ग्रुप अटैच्ड हैं, और कम स्टेबल कब होगा? जब ये फ्लिप होकर दोनों के दोनों मिथाइल ग्रुप्स एक्सियल पोजीशन पे आ जाएंगे। क्लियर बात है? अगर ये बात एकदम बढ़िया से आपके खोपड़िया में घुस चुकी है तो फटाफट से इसे नोट करो, उसके बाद बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दी है कि the chair conformer with substituents in the in the axial position has four one three diaxial interaction, making it unstable. क्या है? वन थ्री डायएक्सियल इंटरैक्शन कितने हैं भाई? चार डायएक्सियल इंटरैक्शंस हैं, और जिसके कारण ये लेस स्टेबल हो जाता है। चलिए स्ट्रक्चर बनाते हैं फटाफट। देखिए ध्यान से, मैं यहां पर बना रहा हूं एक बड़ा सारा भारी भरकम ये चेयर फॉर्म हो गया हमारा, ठीक है। अब यहां इस पर्टिकुलर चेयर फॉर्म में हमें इन्होंने कहा है कि अगर आपके सब्स्टिट्यूएंट्स एक्सियल पोजीशन में मौजूद है, ये रहा एक एक्सियल पोजीशन सी एच थ्री और ये रहा दूसरा axial position C H three. Already मैं बता चुका हूं ये चीजें, ठीक है। तो यहां पर होता क्या है, यहां पर एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन यहां पे इस तरीके से होते हैं, ये इंटरैक्शन करते हैं। बोलो यार, वन थ्री डायक्सियल इंटरैक्शन, दो इंटरैक्शन यहाँ हो गए। इसके अलावा यहाँ पर एक हाइड्रोजन और यहाँ पे एक हाइड्रोजन होता है, तो ये भी वन थ्री डायक्सियल इंटरैक्शन शो करते हैं इस पर्टिकुलर सी एच थ्री के साथ। मतलब दो यहाँ पर और दो यहाँ पर, टोटल चार वन थ्री डायएक्सियल इंटरैक्शंस यहाँ पर मौजूद है। अब भैया एक वन थ्री डायएक्सियल इंटरैक्शन हो जाता है तभी यहाँ पर दिक्कत होना स्टार्ट हो जाती है, अनस्टेबिलिटी हो जाती है। और यहाँ पर एक नहीं, यहाँ पर बहुत सारे हैं, एक नहीं है, यहाँ पर टोटल चार डायएक्सियल इंटरैक्शंस मौजूद है। क्या बात आपको समझ में आ रही है? ठीक है, कितने? चार डायएक्सियल इंटरैक्शंस यहाँ पर होंगे। क्लियर बात है? ओके, तो इस चार वन थ्री डायएक्सियल इंटरैक्शन की वजह से ये पर्टिकुलर स्ट्रक्चर काफी ज्यादा अनस्टेबल हो जाता है, काफी ज्यादा अनस्टेबल हो जाता है। और इसी वजह से ये फॉर्म में बस मात्र पाँच परसेंट पाया जाएगा इस पर्टिकुलर फॉर्म में, राइट? क्लियर बात है? तो अगर बात समझ में आ गई है तो इसे नोट करिए, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बढ़ते हैं आगे। अब जो सिस वन फोर डाईमिथाइल साइक्लोहेक्सेन होता है, इनका एक ही स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे हमने क्या देखा, यहाँ पे इनके दो स्ट्रक्चर होते हैं, लेकिन यहाँ पर इनका एक ही स्ट्रक्चर होता है और यही इसका स्टेबल होगा। कैसे भैया? फ्लिप कर दोगे। मैंने क्या कहा था आपको, जब हम किसी भी पर्टिकुलर रिंग को फ्लिप करते हैं तो एक्सियल इक्वेटोरियल हो जाएगा और इक्वेटोरियल एक्सियल हो जाएगा, याद है? ओके। अब अगर यहाँ पर एक बॉन्ड हमारे पास में जो है वो है एक्सियल और एक बॉन्ड हमारे पास में यहां क्या है, इक्वेटोरियल। इसे यदि मैं फ्लिप कर दूँ तो फ्लिप करने के बाद ये जो इक्वेटोरियल था ये चेंज हो जाएगा एक्सियल में, बोलो, और जो एक्सियल था ये चेंज हो जाएगा इक्वेटोरियल में। क्या कोई नया स्ट्रक्चर बना क्या? नहीं। पीछे देखो, यहाँ पे नया बन रहा है भाई, यहाँ पे ये दोनों इक्वेटोरियल थे, यहाँ दोनों एक्सियल हैं, यहाँ पे दिक्कत हो रही है, अलग हो गया है कुछ, ठीक है। एक एक्सियल एक इक्वेटोरियल होता और यहाँ पे भी एक एक्सियल एक इक्वेटोरियल होता तो फिर बात सेम होती, जैसे कि यहाँ पर मौजूद है। देखो एक एक्सियल एक इक्वेटोरियल है, फ्लिप कर देंगे तो एक एक्सियल एक इक्वेटोरियल ही होगा, कंडीशन सेम होगी। क्या बात समझ में आ रही है? ये बात मैं किसके लिए कर रहा हूँ, ध्यान देना, ये बात मैं कर रहा हूँ सिस वन फोर डाईमिथाइल के लिए, ना कि कोई और मॉलिक्यूल के लिए। क्या बात समझ में आ रही है? मात्र सिक्स वन फोर डाईमिथाइल में ये होगा। अगर अलग कुछ होगा यहाँ पर तो कैसे, यहाँ पे OH होगा, यहाँ पे NH2 होगा, तो बात अलग होगी। मैं यहाँ पर सेम सब्स्टिट्यूएंट की बात कर रहा हूँ, दोनों सेम सब्स्टिट्यूएंट है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, ट्रांस वन थ्री डाईमिथाइल हेक्सेन का भी एक ही मात्र स्ट्रक्चर होता है, क्योंकि यहाँ पर भी आप देखेंगे तो एक हमारे पास एक्सियल है एक हमारे पास में इक्विटोरियल है, एक्सियल। अब फ्लिप करने के बाद एक्सियल जो था वो क्या हो जाएगा, इक्विटोरियल हो जाएगा, और जो इक्विटोरियल था वो एक्सियल हो जाएगा। क्या बात आपके खोपड़िया में घुस गई है, बोलो। ये बात इतनी इजी है कि आपके टकले में होल करके घुस जानी चाहिए सर में, ठीक है। तो फटाफट इसे नोट करिए, फिर बढ़ते हैं आगे भाई। तो यहां पे खत्म होता है हमारा ये अमेजिंग सा चैप्टर जिसका नाम है Isomerism. बहुत सारा पढ़ा है। अभी जो जेई के पेपर्स आ रहे हैं इसमें ये लोग क्या कर रहे हैं, जो छोटे क्वेश्चंस हैं, है ना, जो छोटे वाले क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चंस कहां से ले रहे हैं ये लोग एग्जामिनर्स, ये ले रहे हैं पुराने पुराने जो है ना 95, 2000, 2005 है ना, ये जो रेंज है इसकी जो एग्जाम्स थी, ए I triple E हो गई, आई I T के एग्जाम्स हो गई, वो एग्जाम्स के जो क्वेश्चंस थे जो कि नो डाउट तब थोड़े इजी थे, अब डिफिकल्टी लेवल बढ़ चुकी है। तो ये जो छोटे मार्क्स है, दो दो मार्क्स के जो क्वेश्चंस आते हैं वो वहां से लिए जाते हैं डायरेक्टली, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि जो पुराने क्वेश्चंस हैं जो काफी पहले पूछे गए हैं वो हमें नहीं पढ़ने, वो भी पढ़ने हैं, क्योंकि अब वो क्वेश्चन डायरेक्टली रिपीट हो रहे हैं। भैया मुझे बताओ कि कहां से लाएंगे इतने सारे क्वेश्चंस, कहां से लाएंगे? ऑलरेडी इतने क्वेश्चंस बन चुके हैं कि अब जो स्कोप है ना नए क्वेश्चंस का वो बहुत कम हो चुका है। बस वही क्वेश्चन में थोड़ी सी वैरायटी कर देते हैं और फिर नया क्वेश्चन बन जाता है। तो पुराने क्वेश्चंस में से ही वो लोग चूज करते हैं और उसमें थोड़ा सा कुछ छोटा मोटा सा एडिट कर देते हैं, बाकी कुछ नहीं। तो अगर आपने पहले ही उस क्वेश्चन की तैयारी कर रखी हो, सॉल्व कर रखा हो, तो वो जो नई चीज है उसमें आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, फटाफट से आप उसे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं, बढ़िया से क्वेश्चंस करते हैं। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। This is Yuvraj Singh signing off, bye bye.